हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक तु मैं यूटूब चैनल वैशनभी प्री एजुकेशन क्लासस फ्रेंड्स जैसा आप लोग देख रहे हैं कि यह जो आपकी क्लास है बिल्कुल धमाकेदार तरीके से चल रही है और यह स्रीज आपके एकदाम में 100% छपने वाली है ठीक है इसलिए बोला जा रहा है आपसे कि यह जितने भी क्लासे हो रही हैं इनको बिल्कुल नहीं छोड़ना है ठीक है हर फेक्ट पिछले एक्जाम में पूछा जा चुका है और यहां से रिलेटेड चितने भी फेक्ट आपको बताए जाएंगे सारे के सारे बेहद इंपोर्टेंट है और आप कोई भी एक्जाम दे लीचे टीजिटी पीजिटी एल्टीरेट यहां से मतलब क्वेशन पूछा ना होगा तो नीचे हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आपको प्लेलिस्ट की लिंक के दे देंगे तो आप लोग जाकर वहां से पहले इसके पहले जितनी भी क्लासे हुई है लगबक चार से पांच क्लासे पढ़ा दी है हमने ठीक है आज हमें नेक्स्ट चैप्टर स्टार् करते हैं ठीक है तो चैप्टर का नाम लिखते हैं फिर अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं क्या नाम है मुगल तथा दक्षिनी कला ठीक है पहले हम मुगल चित्रकला के जो कुछ फैक्ट है थोड़ा बहुत समझ लेते हैं फिर उसके बाद हम सीधे बाबर अकवर से करना होगा कि जो मुगल कला है अपनी मुगल चित्रकला है इसका टाइम पीरियड क्या है तो याद रखना है ये 1556 से लेकर 1857 तक का हमें टाइम पीरियड मिलता है ठीक है पूछा जाएगा मुगल चित्रकला का जो आदिस्रोत है वो कहा था तो ये पूछा जाता है तो कहा था समरकंद और हिराथ ठीक है और कला का दुती स्वर्ण युग किसको कहा जाता है मुगल काल को कला का दुती स्वर्ण युग कहते हैं ठीक है और पूछा जाता है कि मुगलों के पूर्वच कहां से आए थे तो ये हमारे कहां से मंगोल से आए थे ठीक है मंगोल या फिर कह पूर्व का होमर तहा जाता है यह भी याद रखना है ठीक है पूछा जाता है हाशिया बनाकर चित्रण करना कौन सी शैली का प्रभाव है तो यह पार्सी शैली का है जो हाशिया बनाकर चित्रण करते हैं इसमें पार्सी शैली का प्रभाव है ठीक है और भारत में सबसे पहले जो इस्थिर चित्रण हुए है जिसे हम इस्थिल लाइफ बोलते हैं यह कहा दरबारी चत्रकल का सम्मन्द कौन से शैली से है तो यह भी मोटी-मोटी चीज़ें हमने आपको अभी स्टार्टिंग में बताई है अभी हम स्टार्ट करते हैं हर चीज को ठीक है? अब यहां से स्टार्ट करते हैं हम बाबर को चलि बाबर का टाइम पीरियड अगर देखा ज जाता है कि भारत में मुगल वन्षी का संस्थापक कौन था तो यही अपना बाबर था ठीक है और बाबर के जन्म की बात की जाए तो इसका जन्म वैलेंटाइन डे के दिन होता है 14 फरवरी 1483 में होता है कहां पर फरगना घाटी के अंदीजन में जो की वर्तमान में उद्वे किस्तान में है ठीक है और बाबर को कौन सी उपादी दी गई थी इसको कलंदर की उपादी दी गई थी ठीक है और बाबर ने अपनी आत्म कथा बाबर की आत्म कथा कौन सी थी तुझो के बाबरी थी इसमें हिरात को किस रूप में वर्नित किया गया है तो बुद्ध जीव इसकी रचना किस भाशा में की है तो इनकी जो खुद की मात्र भाशा थी चगताई तुर्की में की है कौन सी भाशा में ता से तुर्गी तुर्की हो गया और ता से तुझो के बाबरी हो गया ऐसे याद रखिए ठीक है और तुझो के बाबरी जो है इसी को हम बाबर नामा भ पद्द शैलि है कौन सी मुबैयान नामक जो पद्द शैली है इetus का अविशकारक भी मानते हैं ठीक है और इसी ने आगरा में ज्यामिति विधी से एक बाग जिसका नाम है नूर अफगान बाग जिसे हम zijn आराम बाग बोलते हैं कहा है आगरा में है इसको जयामिति विधी से बनवाया था किसने बाबर नी ही ठीक है और बाबर ने आराम बाग या फिर कह तीज़े नूर अफगान- इस बाग का निर्मार कहां करवाय था ये भी खूब पूँछा जाता है याद आखना है आगरा में करवाये था हमने आपको बता दिया ठीक है आगे चलते हैं तो बाबर ने किस के चित्रों के आलोशना की थी योकी ये ईरानी चित्रकार ठीक्ष्रभी ह् जिसको हम पूर्व का राफेल बोलते हैं ठीक है यहां तक समझ आया आगे शरते हैं पूछा जाएगा कि बाबर द्वारा भारत में लाई गई जो शाह नामा है इसकी एक सचित्र प्रती अंग्रेजो द्वारा चुरा ली गई थी ठीक है और यह चुरा कर कहां ले गई है ले राजकुमार किसको कहते हैं तो यही है अपना बाबर जीवनी लेकों का राजकुमार और मुगल कालीन इस्थापत की जो सुरुवात होती है वो किसके समय में होती है स्टार्टिंग की बात हो रही है ठीक है तो बाबर के समय में और मुगल कालीन प्रतम इस्थापत कौन सा पूछे जाता है, तो यह आपको काबूली बच्छा मस्जद है जो कंवा पानी पथ अरियाणा में है याद रखना है। और बाबरी मस्जद है यह आप के आयोध्या में है। सभी जानते हैं कहा है। बाबरी मस्जिद और इसके निर्माड की बात की जाए किस ने करा था तो ये बाबर का एक सेना पती था मीर बाकी इसने इसका निर्माड किया था ठीक है आगे चलते हैं ये थी बाबर की कुछ मोटी मोटी चीजे जो आपके एक्साम में फैक्टिली पूछ ली जाती है ठीक ह में में चीजे हमने आपको बता दी आगे चलते हैं नेक्ष्ट आता है आपका हुमाईू अभी और भी बहुत सारे पैक्ट है अभी पढ़ते जाएए बस समस्ते जाएए कैसे हम आपको चुटकी में याद करवाते हैं तो हुमाईू के बारे में समस्ते हैं तो इसका पूर बेगम थी ठीक है और बाबर के चारों पुत्रों इसके किते पुत्र थे मतलब बाबर के चार पुत्र थे हुमायू कामरान असकरी और हिंदाल इसमें से जो सबसे बड़ा पुत्र था ना वो कौन था यही आपका हुमायू था ठीक है और हुमायू की जीवनी पूछा जाता है जैसे बाबर की बाबर नामा था वैसे ही इसकी जीवनी का नाम क्या है हुमायू नामा है ठीक है और हुमायू नामा को किसने लिखा था इसकी बहन थी हुमायू की ही बहन गुलबदन बेगम इसने लिखा था इसने गुलबदन बेगम ने लिखा था ठीक है और पूछा जाता है कि 1556 इस भी को हुमायू की मित्तू हो जाती है कब होती है 1556 में इसकी मित्तू हो जाती है याद रखना है और मतलब कैसे होती है सेर मंडल जैसे हम पोथी खाना बोलते हैं इसकी सीडियों से गिलकर इसकी मित्तू हो जाती है और लेनपून है एक विक्टी का नाम है लेनपून इसने हुमायू के विशे में एक वक्तव कहा है उसको सुन लीजे क्योंकि ये पूछा जा चुका है एक्जाम में पूछा जाता है कि हुमायू जीवन भर लडखडाता रहा और लड़कडाते हुए ही अपनी जान दे दिया किसने कहा था ये ये लेनपून ने कहा था ठीक है ऐसे ही एक क्वेशन और पूछा जाता है कि इरानी चित्रकार अब्दुश्यमत सीरा जी और मीर सेयद अली इनको किस मुगल शासक ने सबसे पहले अपने दरवार में आमंदित किया था इसकी बात हो रही है पहला अब्दुश्यमत सीरा जी प्लस दूसरा मीर सेयद अली ठीक है इन दोनों को किसने आमंदित किया तो इसी हुमायू ने किया था ठीक है और हुमायू के दरवारी चित्रकार कहां के रहने वाले थे तो ये आपके कहां के इरान या फिर फारस कह दीजिए और हुमायू ने किस कहानी का चित्रा प्राडम्द करवाया था तो इसने अमीर हमजा कहानी का दिया था और क्या है कि हुमायू काल के अमीर अम्जा कहानी के जो चित्र है वो किस पर बने हैं तो ये सूती कपड़े पर बने हैं किस पर बने हैं सूती कपड़े पर बने हैं याद रहना है ठीक है और किस ने कबूतर के पंख को काट कर चित्रकारों से उसका चित्र बनवाए था तो यही था हुमायू ठीक है और पूछा जाता है दिल्ली में जो दीन पनाह नगर है जिसे हम विश्यू का सरण इस्थल बोलते हैं देखे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि विश्यू का सरण इस्थल क्या है तो आपका दिल्ली में दीन पनाह नगर है ठीक है और यह जो नगर है इ दिल्ली के पुराने किले के अंदर एक मस्जिद बनवाई थी उस मस्जिद का नाम क्या है किला एक कुहना नाम है ठीक है और हुमायू के अविश्कारों में एक चीज मिलती है चहार ताक नामक नाव कौन सी चहार ताक नामक नाव मिलती है इसके अविश्कारों में ठीक है त अकबर के बारे में तो यहाँ से देखते हैं तो अकबर के बारे में सबसे पहले याद रखना है इनका पूरा नाम तो इनका पूरा नाम था जलाल अदीन मुहम्मद अकबर नाम था ठीक है याद रखना है और अकबर को और किस नाम से जाना जाता है ये पूछा जाता है सुनने जाता है अकबर ए आजम के नाम से जाना जाता है अकबर ए आजम के नाम से शहनसाह अकबर के नाम से और फिर महाबली शहनसाह के नाम से ठीक है ऐसे याद रखना है और पूछा जाता है अकबर किसका पौत्र था मतलब अकबर पौत्र था याद र ठीक है और पुत्र किसका था तो यह हमायू प्लस हमीदा दोनों का पुत्र था ठीक है हमीदा और हमायू ठीक है और अकबर के जन्म की बात की जाए कब होता है तो इसका जन्म होता है 1542 में कहां पर अमरकोट सिंध में राजपूत शाशक थे राडा बीरवल मतलब बीरवल के मतलब बीर साल के महल में और पूछा जाता है कि मुखाकरती चित्रण कौन से मुगल शासक के शमय में होता है तो मुखाकरती चित्रण यही आपके अकबर के समय में होता है याद रखना है और पूछा जाता है कि अकबर का जो राज्या भी सेख हुआ था वो कितने वर्ष की उम्र में हुआ था जब ये 13 साल का था तब हुआ था और कहां हुआ था कला नौर आपके पंजाब में पढ़ता है तो यहीं पर हुआ था ठीक है 1556 में हुआ था अगे पूछा जाता है कि अकबर का विवाह कब होता है तो 1562 में होता है ठीक है और आमेर के कछवाहा राजपूत भारमल की पुत्री थी जोदाबाई इन से होता है उल्टा करके पूछ ले जोदाबाई किसकी पत्मे थी तो अकबर की थी एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाईचारा के लिए जो मतलब देखी जाती है सुलह एक कुल की नीती आपसी भाईचारे के लिए हिंदू मुसलिम एकता के लिए सुलह एक कुल जो नीती अपनाई थी वो इसी अकबर ने अपनाई थी ठीक है और अकबर के दरबार में 1580 इस्वी में फतेपुर सीकरी से आने वाले प्रथम जैस्विट मिशन का जो नित्त किया है वो किसने किया है तो याद रखना है ये फादर एका भीवा थे इन्हों ने किया था ठीक है और अकबर जो है ना ये 1575 इस्वी में इबादत खाना जैसे हम पूजा ग्रह कहते हैं इसकी स्थापना की थी कहां पर की थी ये की थी पतेपुर सीकरी में की थी ठीक है याद रखना है और पूछा जाता है जगद गुरु की उपाधी प्रदान किसको की थी अकबर ने ये जैना चार हरी विजे सूरी थे जिनको जगद गुरु की उपाधी प्रदान की थी ठीक है और अकबर का मगबरा पूछले कहां है तो ये है सिकंद्राबाद में है कहां है सिकंद्राबाद आगरा में पढ़ता है उत्तरपदेस में यहां है ठीक है और अकबर के शासनकाल का प्रथम इस्थापत कौन सा है तो ये याद रखना है कौन सा है हुमायू का मगबरा है जो कि किसने बनवाया था ये हाजी बेगम ने बनवाया था ठीक है और हाजी का मतलब पूछ ले क्या होता है तो जिसमें मक्का में इस्थित इस्थल की ज्रेठ अत्रा की होती है न हम हाजी बोलते हैं तो फोड़िन और बूर्जय की नियोग किस ने रखी बोल दे हैं तो अकबर चित्रकला को प्रोट साहित किस ने किया है ओफिर को इस कि आइने अक़जा कौन थे याद रखना है केशव्ध दास धरम धास धे और बसावं इससमें पूचह जाएगा दीने इलाही धरम में किसने चलाया है अकभ़्र झाया है इम्पोर्टेंट है कि 5015 NF में पते पूर सीखरी में इन्हों ने बुलंद दर्वाजा बनवाया था, कौन सी विजय के उपलक्ष में तो यह गुज़रात विजय के उपलक्ष में नोने बनवाया था, ठीक है, और पूछा जाता है कि जो बुलंद दर्वाजा है, इसकी उचाई कितनी है, ये लगभग आपका 134 फिट है, ठीक है, और किसके समय में महत्तु मिला अकबर के समय में और सबसे अधिक जो व्यक्ति चित्र बनते हैं वो किसके समय में बनते हैं तो ये भी अकबर के ही टाइम पे बनते हैं ठीक है और मुगल शैली में जो व्यक्ति चित्रन को विशेश स्थान मिला है वो भी इसी के टाइम पे अकबर के टाइम पर ठीक है और भारत में दर्बारी इतिहास लेखन की परंपरा की सुरुआत पूछे तभी अकबर के समय में ठीक है और पूछा जाएगा कि फिर ये चीज़े याद रखनी है ठीक है सारी आगे पूछा जाए सकता है आपसे आगे पूछा जाए सकता है कि किस ग्रं में मुगल शैली का निर्माड किसके शासनकाल में होता है तो ये अकबर के टाइम पर होता है और आइने अकबरी का रचाईता कौन है तो ये अबुल फजल है ठीक है और किस मुगल समराट ने महान संगी तक हरिदास से भेट की थी किसने की थी तो ये अकबर है जिन्होंने धेट की थी ठीक है और अकबर के समय उसके तस्वीर खाने में कितने चित्रकार काम करते थे यहां पर 207 चित्रकार काम करते थे जिसमें से 56 प्रिशत हिंदू थे कितने 56% हिंदू थे ठीक है और अकबर कालीन चित्रकारों में सरवाधिक जो संख्या थी न वो हिंदू चित्रकारों की ही थी ठीक है हिंदू चित्रकार की और अकबर कालीन चित्रों की जो विशेस्ता है न वो यही है कि यहाँ पर दरवारी चित्र मिलते हैं कैसे दरबारी चित्र मिलते हैं ठीक है और मुगल चित्रकार जो बसावन है वो यह इन्ही की दरबार में था किसके अकबर के टाइम ठीक है तो बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा थोड़ी सी भी क्लास अगर पसंद आया करें तो likewise कर दिया करें ठीक है अभी तो अकबर प्रशिद छवी चित्रकार कौन था तो ये आपका कौन था बसामन था और अकबरी दर्वार मतलब पूछा जाता है अकबरी दर्वार का जो व्यंग चित्रकार था वो कौन था यही बसामन था और बसामन कौन सी जापी से था ये अहीर था ठीक है और रजमिनामा जो है न ये जिरज मिनामा किसका है तो ये महा भारत का फार्सी में अनुवाद है याद रखना है ठीक है और महा भारत का फार्सी में अनुवाद किस ने किया है तो अब्दुलकादिर बदायूनी ने किया है और अकबर कालीन चित्रित है अनवर ए सोहेली इसका अनुवाद किसका है तो क्या नाम से है यह है आयार ए दानिश के नाम से है ठीक है याद रखना है और अनवर ए सुहेली जो है इसका फार्सी अनुवाद किया किसने है तो इसका नाम इंपॉर्टेंट है हुसैन इबन अली बैज अलकासिफ इसने किया है इसने हुसैन इबन अली बैज अलकासिफ में ठीक है और पूछा जाएगा वाक्यात इबावरी इसकी मतलब पूछा जाएगा कि वाक्यात इबावरी की अकबर कालीन प्रती में कितने हिंदू और मुस्लिम चित्रकारों का उलेख है वाक्यात इबावरी की अकबर कालीन प्रती में कितने हिंदू और मुस्लिम चित्रकारों को मिला है तो ये हमें 19 हिंदू मिलते हैं यहां हमें 13 हिंदू मिलते हैं चार मुसल्मान में तो तेरा चार कुस्में है आईने अकबरी में और वाक्याते बाबरी में 19 तीन है अब चलते हैं आगे पूछा जाता है कि जो बाबर की एकप्रति सुरक्षित की गई है अकबर के समय में वो कहां की गई है तो यह आपके रास्ट्री संग्रहाल है नई दि आपकी कौन सी शैली में मिला है तो यह आपकी मुगल शैली ही हो जाएगी ठीक है आगे एक चीज या जखेगा जो केशव है ना हिंदू कभी केशव इनकी क्रती थी रसिक प्रिया 1620 में चित्रित की गई थी ठीक है और रसिक प्रिया के 32 चित्र जो है बोस्टन संग्रहाल में है और 12 चित्र कहां है लंदन और अमेरिका के निजी संग्रहाले में है ठीक है हमने क्या बोला फिर से सुन लीजे जो केसों है इनकी रसिक प्रिया रचना है जो की 1620 में होती है ठीक है और रसिक प्रिया के जो चित्र है 32 चित्र बोस्टन संग्रहाले में है और 12 चित्र जो है कहा है लिंदन और अमेरिका के निजी संग्रहाले में है पूछा जाता है ये जो मतलब रसिक प्रिया है ये किस शासक के समय में चित्र बनवाए थे किस मुगल शासक ने इसमें चित्र बनवाए थे तो ये बनवाए थे अकबर ने किस ने बनवाय थे, आकबर ने बनवाय थे, याद रखना है, ठीक है? आगे बढ़ते हैं तो आकबर की चितरशाला का जो मुख़्े चितरकार था, मीर मुसब्बिर, ये कौन था, ये मीर शय्यद अली था, ठीक है? याद रखना है आगे चलते हैं मतलब कि देखे पूछा जा सकता है ऐसे कि जो मतलब कि जो मीर शेयद अली है वो किसकी चितरशाला में काम करते थे तो उल्टा पूछ ले तब भी याद रखा है ठीक है आगे पूछा जाएगा कि अकबर के दरबार का जो स्रेश्ठ था वो कौन था वो अब्दुश्यमत था और मुगल चितरकला में हिंदू विश्यों का पोशप कौन है तो ये आपका अकबर है ये पूछा जाज़का है ठीक है और अकबर ने अपनी दरबारी चितरशाला जिसे हम तस्वीर खाना कहते हैं ये कहां इस्थापित है तो ये पतेपुर सीकरी में है ठीक है और अकबर का आर्ट स्टूडियो कहां है तो ये आपके पतेपुर सीकरी में है और अकबर की चितरशाला में कुल कितने गुजराती थे गुजराती की बात आएगी तो 6 चित्रकार थे गुजराती और कौन सा मुगल कलाकार चित्रकार और सूली पीकार ये दोनों था बताईए कौन सा मुगल कलाकार है जो चित्रकार सूली पीकार दोनों था तो ये आपके जो अब्दुश्यमद सीरजी है न यही था ठीक है और अकबर के दरबार का कौन सा कलाकार मनसबदार था यही अब्दुश्यमद है ठीक है और अकबर कालीन सर्वोत्तम कृति अकबर नामा में सर्वस्रेष्ट चित्र कौन सा है यह सलीम के जन्म वाला चित्र है याद रखना है और मतलब कब बनता है 1590 में और मतलब इस इस कहानी का बहुत शौकीन था तो ये अमीर हम्जा की कहानी का बहुत शौकीन था और अमीर हम्जा मतलब जो कहानी का शौकीन था वो कौन था अकबर था ये बता दिया आपको और पूछा जाता है किसके संद्रक्षन में हम्जा नामा का चित्रांकन हुआ था तो ये अकबर और पूछा जाता है दास्ताने अमीर हम्जा के जो चित्र बने हैं वो कैसे बने हैं तो 28 x 22 इंच लंबे चौड़े सूती कपड़े पर बने हैं ठीक है और अमीर हम्जा की 61 प्रतियां जो है ये कहां सुरक्षित हैं तो ये आपके Museum of Applied Art Vienna Austria में रखा गया है इसको ठीक है पूछा जाएगा कि निपुर पच्छी जो चित्रकार था मतलब अकबर के दरबार का पूछा जा रहा है ये अकबर के दरबार का जो निपुर पच्छी चित्रकार था वो कौन था तो ये आपका मिस्किन था कौन था ये मिस्किन था ठ आगे पूछा जाएगा कि अकबर कालीन क्रिश्न गोवर्धन क्रिश्न गोवर्धन परवत को उठाए हुए जो कि मेट्रोपॉलिटन मुजियम ऑफ आर्ट न्यू यॉर्क USA में सुरक्षित है इसके लगू चित्रको 1585 से 90 के बीच में बनवाया गया था किसने बनाया था राम्चरित मानस की रचना के समय मुगल शासक कौन था एकबर ठाए और किस मुगल शासक के समय में पहली बार भीती चित्रकारी की सुरुवात होती है तो अकबर की समय और पूछा जाता है कि बाबर का घोड़े पर से गिरना ये किस युग का चित्र है तो ये भी अकबर के ही टाइम का है ठीक है और रामायड अच्छे से समझेगा रामायड योग वसिष्ट हरिवंश इसके चित्र कौन सी शैली में बने है तो मुगल शैली में और किस की काल में बने है तो अकबर के काल में बने है ठीक है हर चीज को अच्छे से सुनते जाना है क्योंकि सारे प्रेक्ट आपके एक्जाम के लिए इंपोर्टन्ट है आप लोग पढ़ रहे हैं तो आपको खुद समझ में आ रहा होगा ठीक है कि से यहां कि Tamam कि जो पोधी है कि कि है इसमें 378 पंग जिसमें से 122 पर 147 सबस और चित्र है को चित्रा है 122 पर इस does हुआ स्था कितने हैं जिसमें से 122 पर 148 चित्र है यह सुरक्षित कहा है तो रास्ठट्री मीन दूलि कि सुरक्षित है को में इसाय के तच्छारत पर पूछा जाएगा कि युद्ध के चित्र किस मुगल शासक के समय सबसे अधिक होते हैं तो यह अकबर के ताइम पर एक ही नाम के दो चित्रकार हैं जो मुगल तथा राजिस्थानी शैली के थे तो कौन है यह मनोहर है याद रखना है ठीक है और पूछा जाता है कि जो रजम नामा है यह कहां संग्रहीत है तो यह मुगल पांडुलिपी है सवाई मान सिंग दुतिय तंग्रहाले जैपुर में इसका संग्रहन है ठीक है और सीरी कलम किस कलाकाल की उपादी है सभी जानते हैं शिल्प सास्ट की कौन सी पुस्तक लिखी गई है तो यहां शिल्प रत में लिखी गई है कौन सी शिल्प रत में और किसमें लिखी है केरल के स्री कुमार थे इन होने लिखी गए और बाबर नामा अकबर नामा के चित्र कहां पर बनाए गए हैं अकबर के शासंकाल में ठीक है और दास्तान अमीर हमजा इसकी चित्रावली किसने तयार की है तो ये तबरेज निमासी थे मीर शेयद अली और शीरा जी इसके मतलब अबद कालीन चित्रकार दसवंत का गुरू कौन था तो ये ख्वाजा अबदुश्मत था और किस मुगल चित्रकार ने भारती देवी देवताओं का चित्र किया है तो ये दसवंत ने किया है और अकबर कालीन तूती नामा में कितने चित्रों का संग्रह है तो 103 चित्रों का तूत अगे बढ़ते हैं तो अकबर के समय तुर्की से फार्सी में अनुवाद बावर की आत्म कथा किस नाम से की जाती है तो ये है वाकियात ए बावरी जिसका ताइम पिरियड मिलता है 1589 ठीक है और अकबर के शाही पुस्तकाले कहां कहां पर थे तो ये आपके आहागरा में थे दिल्ली में थे लाहर में ठीक है ये पुस्तकाले आगे चलते हैं तो अकबर के पोथी खाने में कितनी हस्त लिखित पुस्तके हैं तो लगभग इसके जो पोथी खाना है यहाँ पर लगभग 24,000 पुस्तके थी जिनका मूल करीब लगभग 6,500 रुपय था ठीक है और पुछा जाता है की 2008 में आती है आश्तोस गोवरीकर द्वारा निरदेशित पिल्म जोधा अकबर कब आती है 2008 में आती है और इसमें जो अकबर और जोधा का चरित किया है मतलब रोल निभाया है किसमें तो जो जोधा बनी थी वो एस्वर्य राय बनी थी और अकबर बने थे फृतिक रोशन ठीक है तो यह जो मूवी आती है कब आती है यह 2008 में आती है जोधा अकबर और मुगले आजम कब आती है 1960 में आती है तो यहां से जो आपके अकबर थे वो complete हो जाते है ठीक है उमीद बहुत अच्छे से समझ में आया है चलिए आगे बढ़ते हैं तो आगे जो है अब हमें जहागीर भी हम पढ़ा देते हैं फिर शाह जहां से हम कल कर देंगे ठीक है वर्णा क्लास बहुत लंबी हो जाएगी क्योंकि यह मुगल चैप्टर जो है थोड़ा लंबा है ठीक है चलते हैं आगे तो अब पढ़ते हैं जहागीर के बारे में चलिए समझ लेते हैं जहागीर को तो जहागीर के टाइम पीरियेड कब मिलता है 1605 से 1627 में मिलता है पूछेगा इनका पूरा नाम क्या था जहागीर का तो याद रखना है क्या नाम था मिर्जा नूरुद्दीन बेग मुहमध खान शलीम ठीक है जन में कब होता है 1569 में होता है कि कि गर्व से होता है जोदवाइ के गर्व से हु prac और जहांघीर है। इसका वेवाय किस से होता है। नूर जहां का मूल नामस निसा है। और नूर जहां का सम्वन्द किस वस्त कला है तो इसका संब्ध चिकनकारी से है और पूछा जाता है कि जो नूर जहां की मा है उसका नाम है असमत बेगम इन्होंने क्या किया था कि गुलाब से इत्र बनाने की विधी का अविस्कार किया था इनकी माने ठीक है पूछेगा जहांगीर का मगबरा कहा है तो यह आपके लाहॉर में है और सहजादा सलीम की जो फ्रेजी मतलब प्रेमी का थी, वो कौन थी आनार कली थी अनार कली का मगबर ह कहा है! लाहॉर पाकिस्तान में है ठीक है और पूछा जाता है कि 1953 इसवी में अनार कली के जीवन पर आधारत पहली फिल्म बनाई गई थी कब 1953 में अनारकली के जीवन से अब सम्बंदित और अनारकली की भूमी का इसमें निभाई थी बीना राय ने ठीक है और पूछा जाता है किसने फार्सी भासा में अपनी आत्म कथा तुझो के जहागीरी की रचना की है तो ये किसने की है जहागीरी की है ठीक है और प्रकती जानवरों फूलों के लिए अनन्निप्रेम जो है वो किसमे चित्रत है तो यही आपकी तुझो के जहागीर में है और मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल किसको कहते है जहागीर के टाइम को कहते है ठीक है और किस मुगल शासक के शासनकाल में पसू पक्षियों का भव्व चित्रन हुआ है तो यही है जहांगीर के टाइम से और शिकार के चित्र किस शैली में सबसे अधिक बने हैं तो जहांगीर के समय होगी मुगल शैली होगी और जहांगीर के समय शिकार के अनेक चित्र किसमे बनाए है बनाने वाले थे कौन मनुहर थे ठीक है और मनुहर द्वारा निर्मित है शेर का शिकार करते हुए जहांगीर इसका जो प्रशिद चित्र है मनुहर का कहां मतलब सुरक्षित है तो ये एक प्रती जो है मासको में है और इसकी दूसरी प्रती, आकसपोर्ड में है ठीक है, कहां? आकसपोर्ड में और दुसरी है मासकों में आगे चलते हैं, तो मुगल चित्रकला किस शासक के काल में अपनी चरम परा कास्था पर पहुंσती है तो यह जहां गीर के ही टाइम पर पहुंचती है आगे पूछा जा सकता है आपसे कि मुगल काल में चित्रकला का चर्मोट कर्स किसके काल में जहागीर के और मुगल कलम का सर्वस्ट्रेष्ट समय था कौन सा जहागीर का समय था और कौन सा मुगल समराठ चित्रकला को सबसे अच्छा समय था जहागीर ठीक है और जहागीर की चित्रशाला में हिंदू चित्रकार कौन था तो ये था आपका बिशंदास था कौन था ये बिशंदास था याद रखना है सारे पर फैक्ट हम बताते जा रहे हैं सुनते जाएए सुनते सुनते सब याद हो जाएगा नूर जहा का शबी है किस ने बनाया है तो ये ही बिशंदास ने बनाया है और मुगल शिंगासन पर जहागीर के सतासीन होने के अवसर पर दरबार का द्रश्य किस चित्रकार ने चित्रत किया था तो कौन था ये अपना अबुलहसन था कौन था ये अबुल हसन और जहागीर अपने समय में सबसे अच्छा चित्रकार किसको मानता था तो यही अबुल हसन को मानता था ठीक है अब देखिए एक क्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है जहागीर ने एक चीज बनवाई थी जिसका नाम था शीस महल चस्मी नूर क्या था पूछा जाता है शीस महल चस्मी नूर कहां है पहली बात तो ये अजमेर में है और बनवाई किसने है जहागीर ने ही इसको बनवाया है ठीक है तो समझ में आ गया होगा आगे चलते हैं और पूछे जाता है कि जहागीर का प्री चित्रकार कौन था? तो यही आपका का नाम था? अबुलहसन और मंसूर यह जो दोनों थे ना, इन दोनों ने मिलकर एक क्रती बनाई थी जिसका नाम है चेनार के व्रक्षपर गिलहरियां पूछा जाता है चेनार के रक्षपर शिकार के बाद जहांगीर काल का है ये ठीक है ये चित्र और पूछा जाता है इसका माध्यम क्या है इसको जो बनाएगा है वो कागज पर नीम कलम तकनीक से बनाएगा है ठीक है सुरक्षण की बाद की जाए कहा है तो हमने पहले ही बता आगे पूछा जाएगा शेख सूफी संत का चित्र किसने बनाया और यह कहां सुरक्षित है तो किसने बनाया है इसको विशंदास ने बनाया है सुरक्षन की बात की जाए तो वारांसी में इसको सुरक्षित किया गया है ठीक है और जहांगीर के व्यक्ति चित्र में उसके शाह अब्बास का व्यक्ति चित्र बनाने इरान भेजा था तो किसको विशंदास को भेजा था ठीक है आगे फटेपुर सीकरी में इस्थित है शेक सलीम चिस्ती की लाल पत्थर से बनी हुई दरगाह इसको किस मुगल समराथ ने संग मरमर से बनवाया था पूछा जाता है कि विशेश प्रकार के पशु पक्षी पूल पत्ती राजकुमार और जादूगर यूरोपी सिपाही इसाई साधक चीनी ड्रेगन ये सब किसके टाइम पे मतलब किसके समय के चित्रों में अंकन में दिखाई देता है ये जहागीर के टाइम पे और पूछा जाता है कि 1960 इस जो है उसने शहजादा का और मधुबाला ने अनार करी इसका रोल किया है ठीक है तो यहां तक समझ में आ गया होगा तो यहां से हमारे जो जहागीर है वो कंप्लीट हो जाते हैं तो आज की क्लास में हम केवल यहीं तक रहते हैं वरना लंबी हो जाएगी क्लास अब इसके आगे जो नेक्ष क्लास होगी अब वो शाह जहां की होगी तो क्लास कैसी लगी है सभी को यह बताना है पहाडी कला स्टार्ट करनी है ठीक है तो सबसे पहले पूछा जाता है कि जो आपकी पहाडी चित्रकला है मुकिता इसका छेत्र क्या है इसका जो छेत्र है ना वो हमें दो छेत्र मिलते है मेली आपका एक पंजाब मिलता है दूसरा आपका हेमाचल प्रदेश मिलता है ठीक है तो यहां की जो पहाड़ियां है यहां पर हमें पहाड़ी शैली का मिलता है ठीक है पहाड़ी चित्रकला मिलती है पूछा जाएगा जो पहाडी शेली है इसकी खोच किस ने की थी तो याद रखना है मैट कॉफ ने की थी ठीक है और मैट कॉफ के बाद पूछा जाता है कि किस विद्वान ने पहाडी चित्रकला की विस्तृत जानकारी दी तो याद रखना है इनके बाद आते हैं कौन और कब आते हैं तो ये 1910 में आते हैं जिन्होंने की थी ठीक है आगे पूछा जा सकता है कि पहाड़ी चित्रों को जो सबसे पहले डॉक्टर आनन्द कुमार स्वामी ने प्रदर्शित किया था वो कहां प्रदर्शित किया था तो ये इलाहबाद में प्रदर्शित किया था ठीक है याद रखना है और डाक्तर आनन्द कुमार स्वामी ने 1916 समझते जाएगा टाइम फीरिट बिलकुल सेक्वेंस में चल रहे हैं ठीक है तो 1916 इस भी के अपने ग्रंध राजपूत पेंटिंग क्या है राजपूत पेंटिंग में पहाड़ी चित्रों को कितने भाग केरे पहलेट बनता है याद रहा है कि अ है को किसे राजपूत पेंटिंग पहाडी चित्रों को कितने बागों में बढ़ा टाइव लेकिते अबभ sì पिछा जाता थैंग पर इनकर शेय जिसे हम जम्मु कलम बोलते हैं क्योंकि जम्मु में है यहां तक समझ में आगया अब एक चीज याद रखेगा जब हम देखो यह पहाड़ी जो चित्रकला पढ़ रहे हैं यह एक तरह से इस्थानी टाइप की जैसे पंजाब हो गया यह आपका हमान चल हो गया तो इसको हम ल दिमाग में हो गई होगी आगे चलते हैं पूछा जाएगा पहाड़ी शैली का समय कब से कब तक माना जाता है तो देख एक चीज याद रखेगा अठारा से उनीस दे दे या फिर सत्रा से उनीस दे तो यह थोड़ा सा मत्रब लगभग में पूछा जा सकता है ठीक है कौन से शैली में तो यही आपकी पहाड़ी शैली में है और नारी अंकन का जो सुन्दर चित्रण हुआ है वो कौन से शैली में यही आपका पहाड़ी शैली में है प्रकती चित्रण को किस शैली के चित्रों में महत्त्य मिला है तो भी आपका पहाड़ी हो जाएगा ठीक है और देखे एक question खुब पूछा जाता है कि पहाडी चित्रों में कौन से रंगों का यूज हुआ है तो इसमें गहरे रंगों का यूज हुआ है ठीक है और सबसे अधिक क्रिश्न लीला के चित्र कौन सी शैली में मिलते हैं तो यही अपनी पहाडी शैली में मिलते हैं ठीक है और पूछा जाता है कि 1952 में WG Archer थे आगे चलते हैं कब की बात बताई हैं हमने 1952 में WG Archer थे इनकी मतलब की WG Archer की पहाडी शैली पर लिखी दो पुस्तके हैं जो पूछी जाती हैं WG Archer की पुस्तके हैं यह खूप पूछी जाती हैं इनको समझ लीजे पहली है Indian painting in the Punjab Hills कौन सी है Indian painting in Punjab Hills ठीक है और इनकी दूसरी painting मतलब की दूसरी पुस्तक का नाम है Kangra painting तो यह आपको याद रखनी है यह दोनों जो पुस्तके हैं यह किसकी है WG Archer की है जो की पहाडी श miniature painting इसके लेखा कौन है पूछा जाता है पूछा जाएगा कि पहाडी miniature painting के लेखा कौन है तो यह आपके Karl खंडाला वाला है ठीक है ऐसे ही पूछा जाएगा कि ब्रजेंद्रनात गोस्वामी का जो संबंद मिलता है वो कौन से मतलब कौन सी Shelly से मिलता है तो यह याद रखन है आपको यह पहाडी Shelly से ब्रजेंद्रनात गोस्वामी जिसे हम बोलते हैं बी एन गोस्वामी इनका संबंद मिलता है ठीक है देखिए जतने fact बता रहे हैं सारे के सारे important है और थोड़ा सा गले में problem है इसलिए हम आज थोड़ा सा sloppy हुए है ठीक है और पूछा जाता है आ ठीक है और पहाडी चित्रों की संख्या पूछ ले कितनी है तो यह लगभग आपके पचास हजार है ठीक है और यह किसके अनुसार है राधा कमल मुखर जी कौन थे तो यह मतलब यह एक अध्यक्ष थे और कहां पर अध्यक्ष थे राज्य ललित कला अकादमी उत्तर बलवंत सिंग के दैनिक जीवन से संबंदे चित्र जम्मू शैली में और संसार चंद के दैनिक जीवन से संबंदे चित्र तीरा सुजानपुर में कांगडा शैली में अधिक पने है याद रखना है ठीक है मतलब अगर बलवंत सिंग का पूचता है तो जम्मू शैली अगर संसार चंद का पूस्ता है एक सिकंड चलिए चलिए वो कैंजल हो गया था ठीक है देखे हमने आपसे बोला कि अगर बलवंत सिंग का पूस्ता है तो आपका क्या हो जाएगा जब मुशैली हो जाएगा लेकिन अगर संसार चंद का पूस्ता है तो क्या हो जाएगा तीरा सुजानपुर हो जाएगा ठीक है समझ में आ गया होगा दोनों चीज़े चली आगे बढ़ते हैं अब next question पर तो पूछा जाएगा कि भारती चित्रकला में जितु संबंधी चित्रों को क्या कहते हैं तो इसको हम 12 मासा कहते हैं ठीक है और पहाड़ चित्रकला जेली और पहाड़ी लगूचित्रों का सबसे बड़ा संग्रे कहां मिला है तो गौर्मेंट मूजियम एंड आर्ट गैलरी चंडीगड में मिला है ठीक है अब यहां से start करते हैं अपनी बसोहली शयली को कौन सी बसोहली शयली को है फटा फट से देख लेते हैं तो देखिए समस्त पहाडी शैली में सबसे जो प्राचीन शैली है वो आपकी कौन सी है सबसे प्राचीन कौन है बसोली शैली है और बसोली शैली का उद्भाव कहां से होता है लोककला से होता है ठीक है और लोककला पर कौन सी शैली आधारित है बसोली आधारित है उल्टा कर पहचानाा है वो अजीद घोस न ही पहचाना है तो कुछ भी पूचले याद रखना है। उर बशोली राजी की इस्थापना राजी की में और ये जो आझने बशुलीन सकते श्वापना की थी तो ये. अगर आधुनिक बसॉली नगर की नियू पूँचता है तो 1635 में किसने भूपत पालने की थी किसने भूपत पालने ठीक है और बसॉली शेत्र जो है वो किस राज्जी के अंतरगत आता है तो यह आपके जम्मु कस्मीर राज्जी का जो कठुवा जिला है वहाँ पर आता है कहां का जम्मु कस्मीर राज्जी का जो कठुवा जिला है उसके अंतरगत आता है दिमाग में रखना है ठीक है अब आगे चलते हैं तो आगे देखें बशोली शैली के नियू जो है न वो किसके शासनकाल में रखी थी ये भी पूछा जाता है तो ये याद रखना है राजा जो थे कृष्ण पाल राजा कृष्ण पाल के टाइम पे रखी थी ठीक है और पूछा जाता है जो रसमं जैने आपन nossa अंगा है। है उश्टाराएक है और बैए पूछ है उपरखा शायेगा कि एसिदूरी में जैना उश्झाया कि आगे आगे किसे आखी आगे आपका राजा जो क्रपाल पाल थे ना इन ही के टाइम को बसोली शैली का स्वर्णकाल कहते हैं टाइम पीरियड पूछ ले तो आपका हो जाएगा स्वर्णकाल का 1678 से लेकर 93 ठीक है याद रखना है और बसोली शैली जो है इसके चित्रों में जो हांस्या बने है न वह एकद बसोली शैली में बना है ठीक है और बसोली शैली में प्रधान जो आकरसण है जो अट्रेक्टिव करता है वो यहां के चित्कीले रंग है जो आकरशित करते हैं ठीक है और बसोली शैली को आरंब में कौन सी शैली के नाम से जाना जाता था इसको हम पहले तिबिती शैली कहत यहे हैं आपके मानकू क्या नाम है । मानकू नाम है खीत, कुविंद्र ठीक ہے अर बसोली की में सबसे अधिक सांदर की मतलब पूछए जाता की बसोली की सबसे अधिक सांदर है किस विशेस्ता में है तो यहां और बसोली के छिट्र किस संगरहालay में है तो यह आपके पंजाब संगरहाले में है कहां पर पंजाब में है और एक चीज और याद रखिएगा कि स्वर्ण कीट की कतरन आगे चलते हैं पूछा जाता है आपसे कि स्वर्ण कीट की कतरन या फिर सोन किरवा बोल दे स्वर्ण कीट की कतरन या फिर सोन किरवा बोल कौन कौन सी शैली में हुआ है तो ये आपकी पहली हो जाती है मेवार शैली और दूसरी हो जाती है बसहुली शैली ठीक है तो इस तरह से आपको याद रखना है और बसहुली शैली में सीस महल बनवा कर उसे चित्रों से किसने सजवाय था तो यह याद रखना है यह मेधनी राय ने मेधनी पाल ने ठेक है और जिस प्रकार कांगड़ा का शॉन्दर रेखाओं में है वैसे ही बसॉली शैली का जो सॉन्दर है वो किसमे है तो यहाँ के रंग में है मतलब वर्ण लावर्ण में है किसमें है वर्ण लावर्ण में है याद रखना है ठीक है तो यहाँ से हमारी बशोली सैली कंप्रीट हो जाती है अब next आती है आपकी गुलेर शैली कौन सी गुलेर शैली अब इसको देख लेते हैं समझ लेते हैं फटाफट से पूछा जाएगा गुलेर शैली कैसी है तो ये पहाड़ी है सभी जानते हैं गुलेर राज की इस्थापना किस ने की थी तो ये राजा हरी चंदर ने की थी कप की थी 1405 में की थी ठीक है और गुलेर शैली के लगभग कितने चित्र प्राप्त हुए हैं जो की र प्रकास का प्रियोग किया है तो किस ने किया है यही है जिन्होंने च्हाय प्रकास का प्रियोग किया है नैंसुख ने ठीक है और नैंसुख के च्हाय प्रकास युगत चित्र के नाम पूछे जाते हैं तो एक बहुत इंपॉर्टेंट है रात में ग्रामीडों के साथ संग्रह की बात की जाए कहां पर संग्रह है तो यह आपका कोल खाता में इसका संग्रह है यह चीज तिमाग में रखनी है ठीक है और नैनसुक जो है वो कौन सी शैली का प्रशिद चित्रकार था ऐसे भी पूंच सकता है तो आपका गुलेर हो जाएगा और शिक्रे के साथ महि लांग कर नाइका का अपहरण करते हुए चित्रत किया गया है पता है किसी को किस पहाड़ी आश्रेधाता को दीवार लांग कर नाइका का अपहरण करते हुए चित्रत किया गया है तो यह है अपने गोवर्धन चंद इसको दिखाए गया है ठीक है और पहाड़ी चित्रकल पर था यही अपने गुवर्धन चंद के टाइम पर ठीक है और सत्रा सो पच्चास इसवी में आगे बढ़ते हैं तो सत्रा सो पच्चास इसवी का चित्र है गुवर्धन चंद क्या है गुवर्धन चंद अपने बेटे प्रकास चंद के साथ क्या है प्रकास चंद के साथ हु फिर से सुनिए चित्र का नाम है गोवर्धन चंद अपने बेटे प्रकास चंद के साथ हुक्का पीते हुए ये कौन सी शैली का चित्र है तो ये भी आपकी गुलेर शैली का ही चित्र है ठीक है और गुलेर शैली का चित्र है भरत राम की चरण पादुका की पूजा करते हु कि भरत राम की चरण पादुका का पूजा करते हुए जो चित्र है ये कौन सी शैली का है तो अपनी गुलेर शैली का है अगर पूछले कब बनता है तो 1780-85 के बीच में और कागज पर टैंपरा माध्यम में बनता है और अगर संग्रह की बात की जाए तो नई दिल्ली में इसका संग्रह है ठीक है उमीद बहुत अच्छे से किलियर हो रहा है क्योंकि हर एक पॉइंट को बहुत अच्छे से पढ़ाया जा रहा है ऐप को आगे चलते हैं अब आगे चलते हैं तो गुलेर शैली यहां से complete हो जाती है ठीक है अ बस्तार्ट होती है आपकी कांगड़ा शैली कौन सी कांगड़ा शैली चलिए देख लेते हैं कांगड़ा शैली को फटा फट से करेंगे इतने भी पैक्टे हैं most important है और जो पढ़ लिया होता यह जो काश वर्ड है ना यह हम देखना चाहते हैं लोगों के मुझसे ठीक है यह काश वर्ड जो है यह देखेगा आप लोग बोलेंगे क्योंकि यहां जो पढ़ाया जा रहा है ना सच में एकदम सेलेक्टिड मटेरियल है और सेलेक्टिड चीज पढ़ाय जा रही है वही फैक्ट दिया जा रहा है जो आपके लिए बेहाद इंपॉर्टेंट है ठीक है चलिए आगे चलते हैं आप सीदे अपने question की तरफ तो क्या पढ़ना है हमें कांगडा शैली तो चलिए समझते हैं इसके बारे में तो कांगडा शैली जो है ना यह कांगडा एतिहासिक नगर तथा जेला था कहां पर यहापका हिमानचन प्रदेश का है ठीक है और कांगडा जो है पहले किस नाम से प्रशिद था त तो इसको कांगडा को ही प्रदान किया है माराजा संसार चंद ने संरक्षा ठीक है और पूछा जाता है विश्व विख्यात कांगडा चित्रकला का विकास एवं उन्नती किसके शासनकाल में होती है तो यही आपके संसार चंद के टाइम पे और कांगडा चित्रकला के महान संद्रक्षक कौन थे ऐसे पूछ ले तो भी संसार चंद होगा ठीक है और कांगडा चित्रकला का दूसरा नाम क्या है यही आपका पहाड़ी चित्रकला है ऐसे भी दे सकता है ठीक है और कांगडा चित्रकला पर जो है वो कौन सी शैली का प्रभाव पड़ा है तो याद रख तो पूछा जाएगा कांगड़ा शैली के चित्रों का प्रमुख विशय मतलब चित्रण का विशय क्या है तो याद रखना है नई का भेद चित्रण है ठीक है और कांगड़ा शैली के चित्रकारों का प्रिये विशय क्या था राधा कृष्ण था ठीक और आगे पहारी शैली की सर्व स्रेष्ट शैली कौन सी है यही आपकी कांगड़ा है और पहारी शैली का प्रधान केंद्र कौन सा है कांगड़ा है कांगड़ा शैली का प्रमुक चित्रकार कौन है तो ऐसे कुशनलाल भी आ जाते हैं तो ठीक है कुशनलाल का नाम आता है और पर्खु कौन सी शैली सन्मण्द्ध है आपकी कांगडा शेली ौ सीछी स सम्ढंधित आगे बढ़ते हैं तो पहारी स्कूल, कांगडा श्कूल, राजपीत hierarchy के सबनित तो कांगडा चित्रकला का विशय क्या नहीं है तो इसको आपको पहले से याद रखना है कि पंचतंत्र ही देखकर आपको कन्फ्यूज करता है तो यह याद रखना है पंचतंत्र जो है तो यही है आपकी कांगडा को कहते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं तो किस विदेशी कलाविद ने कांगडा शैली की सरवाधिक प्रिशंसा की है जेसी फ्रेंच ने की है ठीक है और पहाडी कलाकारों में कौन सा परिवार सबसे प्रशिद रहा है पंडित सेउ का ठीक है और ज कांगडा की गीत गोबिंद चित्रावली सबसे अच्छी है ठीक है और दरबारी जीवन के चित्र मुगल शैली के बाद कौन सी शैली में मिले हैं यही आपकी पहाडी में कांगडा में मिले हैं ठीक है और रंगीन रेखा चित्रों की कला है यह किस शैली को कहा जाता है मतलब रेखा चित्रों की कला कौन सी शैली को कहते हैं कांगड़ा को ही कहते हैं और कांगड़ा का सबसे अधिक कला प्रेमी राजा था संसारचंद संसार चंद पूछ लेगा कि कितने आयो में बैठा था गद्धी पर तो ये दस वर्स की आयो में बैठा था पूछ लिया जाता है कभी कभी लिख लिजे दस वर्स की आयो में बैठा था और कब बैठा था 1775 में ठीक है और संसार चंद किसके उपाशक थे तो ये कृष्ण भगवान के उपा सकते ठीक है और संसार चंदि के कला प्रेम की चर्चा किस अंग्रेज यात्री ने की है ये की है मूर क्राफ्ट ने ठीक है और कांगडा लगु चित्रों के विशय क्या क्या है तो कृष्ण लीला है नायक नाइका है भागवत पुरान हमीर हट नल दम्यंती ठीक है और कांगडा के अन्य विशयों के साथ साथ मुख्य विशय क्या मिलता है यहाँ पर प्रेम मिलता है और एक कोटेशन पूछ लिया जाता है कि चीनी चित्रकला में द्रश्य चित्रण ने जो उपलब्दी प्राप्त की है वही कांगडा की कलम में प स्वेव के अंकन में हुई है ठीक है आगे बढ़ते हैं तो कांगरा शेली के प्रमुख्व यहाँ के कलाकार है उनको देख लिचे पहले हो गए आपके कुशनलाल दूसरे हो गए पर्खू मान्कू वसिया पत्तू यह सब कहां के हैं आपके यह सब कांगडा शेली के चित और परापत करके यहाँ पर अभिनंदन होता था और संसार चंद अपने गुड़ों के कारण उस समय के क्या माने जाते थे यह हातिम माने जाते थे अपने समय के ठीक है और कांगडा शैली जो विक्सित हुई है मतलब कांगडा शैली किसका विक्सित रूप है यही आपकी क्या होगा स्वाकिया पर्किया सामान्य। स्वाकिया मतलब स्वयम की पर्किया मतलब दूसरे की सामान्य मतलब किसी की भी। ठीक है। और कांगणशेली का चित्र है नंद यशोधा और कृष्णी के साथ गोकुल वासी व्रिंदा बन जाते हुए। यह जो है ना यह 1785 से 90 के बीच का चित्र है ठीक है और कागज पर टैंप्रा माध्यम में बनता है संग्रह की बात की जाए तो राष्ट्रे संग्रहाले नई दिल्ली में है इसका अंकन कहां पर होता है तो याद रखना है याद की कांगडा ही शैली में होता है ठीक है और कांगडा की लोग परी लगू पेंटिंग्स हैं मूर्तियां हैं मिट्टी हैं इनके जो बरतन हैं यह सब कहां सुरक्षित हैं लगू पेंटिंग्स मूर्तियां मिट्टी के बरतन यह सब कहां रखे गए हैं तो यह आपकी कांगडा आर्ट गैलरी में रखे गए हैं और बश्रूर रोककट मंदिर को क्या कहा जाता है इसको हम हिमालाई पिरामिड कहते हैं ठीक है तो यहां से आपकी जो कांगडा शैली थी वो भी कंप्लीट हो जाती है आगे बढ़ते हैं आती है next गड़वाल शैली कौन सी next आती है गड़वाल चलो इसको देखते हैं अब समझत तो गड़वाल शैली को तो गड़वाल शैली के जर्मधाता कौन थे यह पूछा जाएगा तो यह थे आपके श्यामदास और साथ में हरदास यह दोनों पिता पुत्र थे ठीक है और मुला राम कौन सी शैली का प्रशिद चित्रकार है यह आपका गड़वाल शैली का ही है औ और कब की थी 1908 में की थी याद रखना है ठीक है और कौन सा मुगल शैजादा गड़वाल में सरण लेने पहुचा था तो सुलेमान शिकोह पहुचा था आगे बढ़ते हैं आगे है जो गड़वाल शैली है इसको किसने प्रशिस्त किया तो बैरस्टर मुकंदी लाल ने अ मस्तानी केजडिवाल के संग्रह में है ये और इसको बनाया किसने है मस्तानी जो है किसने बनाया है इसको मुला राम ने बनाया है ठीक है चित्र है ये और आख में चोली जो रेक हंकन है किसने किया है ये भी आपके मुला राम ने किया है और गड़वाल चित्रकला का अन्य गाओं के एक हुए पर ये चित्र किस ने बनाया है ये भी मोला राम ने बनाया है और कब बनाया है गड़वाल शैली में बना है और 1770 में बना है गड़वाल शैली में अंकित है यादवों की सभा का चित्रकार कौन है तब भी मोला राम होगा और एक क्वेशन पूछा जाता है देखिए यादमों की शभा बोलेगा तो मोला राम है लेकिन अगर उसने पूछ लिया यादव महिला का हरण ये गणवाल शैली का ही है इसके चित्रकार कौन है तो इसके चित्रकार है चैतू कौन है चैतू है ठीक है पूछा जाएगा सुनहरी और आख में चॉली इसका चित्र कौन मतलब प्रशद्य चित्र किसकी रचना है तो ये मानकू के हैं सुनहरी और आख में चॉली ठीक है और साह जहां के दरवार में मतलब पूछा जाएगा कि साह जहां के दरवार के कौन से दो चित्र कार सुलेमान शिकोई के साथ गड़वाल पहुँचे थे तो ये पहुँचे थे आपके स्यामदास और उसका पुत्र था हाजी दास ये दोनों पहुँचे थे ठीक है शाह जहां आगे बढ़ेंगे तो पूछा जाएगा कि गड़वाल चित्रकला पुस्तक है एक इसको किस ने लिखा है तो यही आपके मुकुंदी लाल जो है इन्होंने ही लिखा है और गड़ राजवंश का इतिहास इसके लेखक कौन है तो इसके लेखक है आपके मोलाराम कौन है मोल आकरतियों के मस्तक पर चंद्राकार तिलक कौन सी शैली में मिलता है यही आपकी गड़वाल शैली में और मुलाराम द्वारा राचित चित्रों में नारी आकरतियों के माथे पर वक्राकार चंदन काटी का कौन सी शैली में है मतलब कि कुछ भी पूछ ले घुमाकर लेंग और मुकुंदी लाल कौन थे पहले ही बता चुके हैं बैरिस्टर थे नाइधीज भी थे और कला समालो चक भी थे लेखक भी थे काफी सारी इनकी उपलब्दियां देखने को मिलती है ठीक है आगे चलते हैं वैसे ये चैप्टर जो है ना बहुत मतलब बड़ा है लेकिन हमने बहुत सौर्ट बे में कर दिया है बहुत फैकली मतलब बहुत सौर्ट में पढ़ा रहे हैं आपको ठीक है उमीद बहुत करवाना पड़ता है वर्णा हम जल्दी जल्दी ही करवाते थे ठीक है अब देखे चंबा नगर जो है ये वर्तमान में कहा है ये आपके हिमांचल प्रदेश में है और इसकी स्थापना किसमें की थी 920 में साहिल वर्मन ने और चंबा शैली का आरंब कब होता है राजा ही फिलMusic हां पर होती है ये यह वी आपके चंबा में ही होती है ठेक है को और चंबा कलम में दान लीला का अंकन देखने को मिलता है और यह किस के दोरा बनाए गया यह महेस के दोरा or चंबा की रहता है किस आरंग से बनाई गày है तो लाल और काल्ट से बनाई गई है और चंबा किसलिए फेमस है तो यह बहुत पूछा जाता है रुमालों के लिए फेमस है ठीक है और रुमालों का काम चंबा में कब से स्टार्ट होता है कब से कब तक तो 1782 से लेकर 1828 के बीच में हमें यहां रूमालों का देखने को मिलता है ठीक है और चम्बा के रूमालों पर कौन सी कला दिखाई गई है तो इधर पे हमें काशीदा कारी कौन सी काशीदा कारी चलिए आगे चलते हैं काफी दिर से बोल रहे हैं तो गले में अब थोड़ा सा खराशी उठ रही हैं कोई बात नहीं जब ठान लिया है तो फिर रुपना कैसा ज़ले आगे आगे चलते हैं जब लग गई हो आग सीने में तो फिर क्या देखना है कि लंका है कि क्या ठीक है चल देखें काशीदाकारी बता दिया हमने पूछा जाता है रुमालो का प्रियोग होता था ना वो काहे के लिए होता था तो यहां थाली में जैसे हम लोग मंदर जाते हैं तो धकने के लिए होता है ना वैसे ही थाली के प्रिशाद को धकने के लिए यहां पर रुमालो का यूज होता था और चंबा के किस महल में चित्र बने जो आज दिल्ली के रास्टी संगरहले में सुरक्षित है तो रंग महल के ठीक है यहां से हमारी चंबा खतम हो जाती है यहा कुल्व का प्राचेंतम नाम क्या है? कुलाटा या फिर इसको कुल्ट बोल देते हैं कुल्व इसकूल पुराना नाम क्या है? कुलन्त पीठ है ठीक है, दोनों यादकने हैं और कुल्न शैली का प्रारंब कहां से होता है? तो 1750 ईसवी के लगबत माना जाता है यह सुरे प्रेक्ट और आपके एक्जाम में 100% वार करें गे आवाज प पर मत जाएए कि मैम की आवाज खराब है तो क्लास भी खराब है और जो पढ़ाय जा रहा है लेकिन यहां जो फेक्ट दिये जा रहा है न वह इतने इतने important है कि यही आपको selection दिलाने वाले हैं ठीक है आगे चलते हैं पूछा जाएगा कुल्लू कलम का उन्नायक येवं प्रेणना सुरोत किसको माना जाता है तो ये प्रीतम सिंग को माना जाता है ठीक है और कुल्लू में शीस महल की दीवार पर त्रिपुरा सुंदरी देवी का चित्र किसने बनाये था तो ये सजनू ने बनाये था और 1810 में हमीर हट ये चित्रा वली सजनू ने किसे भेट की थी तो ये राजा इसुरी सेन थे इनको भेट की थी ठीक है और कुल्लू शैली का प्रशद्य चित्रकार कौन-कौन है तो यही अपने सजनु है और दूसरे भगवान है ठीक है और कुल्लू के चित्रों को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है तो इनको तीन वर्गों में विभाजित किया गया है पहला है कुल्लू के दर्बारी इंगलिस में भी लिखके दे तो इंगलिस याद रखनी है बिलों का प्रियोग सबसे जाता हुआ है ठीके तो ये कुल्लू शैली थी कंप्लीट हो जाती है आगे चलते हैं मंडी शैली में कौन सी है अब मंडी शैली है इसको देख लेते हैं फटा फट से पूछा जाएगा कुल्लू के समीब इस्थित है मंडी राज इसमें चित्र प्राप्त होते हैं कौन सी शताबदी के तो सत्तरभी शताबदी और जैसी प्रेंच ने हेमालियन आर्ट में किसका चित्र प्रकाशित किया था तो यहीं के राजा थे मंडी के राजा सिद्ध सेन का रूप चित्र ठेक है और मंडी शैली का सबसे प्राचीन उपलब्द चित्र कौन सा है तो राजा केशव शेन का रूप चित्र है और मंडी शैली पर किस शैली का आरंभिक प्रभाव पड़ा है तो इस पर हमें बसोली शैली का आरंभिक है और मंडी के राजा इसुरी शेन की सेवा में लगभग मतलब 1809-10 के बीच में कहंगड़ा का कौन सा चित्रकार आता है तो यहां पर सजनू आता है कौन सजनू और इसुरी शेन को हमीर हट पर आधारित 21 चित्रों की जो चित्रमाला भेट की थी वो सजनू ने की थी ठीक है और हमीर हट अगर पूछ ले इस कावे में क्या वर्णित है तो चित्रों के राजा है हमीर इसका मतलब हमीर का अलावदीन खिलजी से लड़ाई जो हुई थी ना इनके बारे में है ठीक है और मंडी शैली की सचित्र रामायर की एक प्रती रास्ट्री संग्रहाले नईदिली में सुरक्षित है जो की किस चित्रकार के द्वारा बनाई गई है तो ये बनाई गई है किस के द्वारा कपूर गिरी के द्वारा बनाई गई है ठीक है और और एक चीज और याद चित्रों का निर्माड करवा है तो ये थे जालिम सिंग कौन थे जालिम सिंग थे ठीक है आगे बढ़ेंगे तो 1846 से 1859 के बीच में मिया भाग सिंग बहुत इंपोर्टेंट है यह सारे फैक्ट ठीक है हाँ उच्छा जाएगा 1846 से इंक्यावन के बीच में मिया भाग सिंग की हवेली में जो भीते चित्र बने है वो कहां बने है तो ये मंडी में ही बने है ठीक है और राजा बलवीर सेन के समय में कौन सा चित्रकार प्रशिद्धी को प्राप्त था तो यही मुहम्मद बक्ष था ठीक है और दौलत और मुहम बढ़ लिए आगे चलते हैं नहीं है यहां मंडी शैली कंप्लीट हो जाती है A sau आगे चलते हैं आपकी जम्मूजाइी फया नहां कि भी में ब Sichering जम्मु राज्य काम साथ हो कंभे तो पर रआगी ओर फुक्ति हो य्या रएगना साथ कलती है तो इसम्मु राज्य कहां पर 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 उस्टित है और विरहणी म्रगा के साथ राधा क्रेष्न और इस्तरी भजन यह सब जो है ना इसब मतलब इस्तरी भजन सुनाते हुए यह सब जो चित्र हैं यह कहां से मिले हैं हमें इससब आपके जम्मू से मिले हैं ठीक है इम्पोर्टन्ट है और पूछा जाएगा किसने अपनी पुछा जाता है किसने अपनी पुस्तक दा आर्ट ओफ इंडिया एंड पाकिस्तान में नैंसुक के द्वारा बनाए गए दो चित्र जिसमें एक चित्र में राजा बलवंत देव सिकार के लिए जाते हुए और दूसरे चित्र में मिया मुकुंद देव का अंकन है तो क्या है यह बेसल ग्रे ठीक है याद रखना है बेसल ग्रे ने ठीक है पूछा जाता है किसने अपनी पुस्तक दा आर्ट ओफ इंडिया एंड पाकिस्तान में नैंसुक के द्वारा बनाए गए दो चित्र हैं जिसमें एक चित्र में राजा फलवंत देव सिकार के लिए जाते और दूसरे में मिया मुकुंद देव का अंकन हुआ है तो किसने यह बेसल ग्रेने किया है ठीक है और जम्मु चत्रकला का सुरन यूग किसके टाइम मतलब माना जाता है तो यह राजा बलवंत सिंग ठीक है आगे बढ़ते हैं बस थोड़ा सा बचा है चैप्रा कंप्लीट हो जाएगा ठीक है जम्मु aumentya का जो प्रमुक्शित्रकार हैं वो कौन है तो यह नैंसुक है और जम्मु शैयली में मानवा क्रतियां रंग रेखा और बेश़ भूसा प्राया किसको समान है तो यह सब आपके बशोली शैली के और कौन सी शैली पर सिखों का प्रभाव अधिक देखने को मिला है जम्मू शैली में और जम्मू से प्राप्त आरंभिक चितर कौन सी शैली से हैं बशोली से हैं बहुत बार बता चुके अब देखिए कुछ जो आपके पहाडी कला मतलब पहाडी चितरकला के केंदर है ना उनसे जो केशन पूछ ली जाता है कभी कभी इनको देख लीजे इंपोर्टन्ट है ठीक है पूछा जाएगा शोल्मी शताबदी में लामा तारानाथ ने कश्मीर के किस चितरकार का उलेक किया है कौन सी शताबदी में शोल्मी शताबदी में लामा तारानाथ ने कश्मीर के किस चितरकार का उलेक किया है तो ये हंसराज का किया है ठीक है ऐसे ही कश्मीर शैली के जन्म और विकास में योगदान किस कलाकार ने दिया है तो यही है आपके हंसराज ठीक है और पूँच कलम के मतलब पूँच कलम के आरंभिक चित्र कहां मिलते हैं लाहौर में जो इस्थित सेंट्रल म्यूजियम है वहां मिलते हैं और पूँच के जो मतलब चित्र कला है वह किस पहाड़ी से प्रभावित है तो यह आपकी गुलेर शैली से प्रभावित हैं और कहां कि पश्मीना शाले विश्व प्रशिद्ध है तो यह आपकी कस्मीर की है ठीक है अब देखें यहां तक तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा अब जो आपकी मेन पैक्ट है जहां से वन लाइनल फ़र में इतने अच्छे से क्याम पूछा जाता है और आप लोग घूम जाते हैं चलिए एक बर फटा फट्स से देख लेते हैं देखिए पूछा जाता है पुस्तकों के बारे में जो यहां की पुस्तके है बहुत कन्फ्यूज करती है तो हम फटा-फट से बोल देती टे क्लास को एकदम दनादन तरीके से स्टार्ट करते हैं क्या है शाह जहां है ठीक है इसके बारे में समझने से पहले एक चीज़ याद रखिएगा कि इनका जो पूरा नाम है जो नाम पूरा देखने को मिलता है इनका पूरा नाम है शेहाबुद्दीन मुहम्मद शाह जहाँ क्या नाम है शेहाबुद्दीन मुहम्मद शाह जहाँ इसका जन्म होता है पंद्रह सो बानवे में और कहां होता है लाहौर में राजपूत राजकुमारी जो उदैसिंग की पुत्री थी जगत गोसाईं इनके पेट से होता है ठीक है और शाह जहां का मूल नाम अगर पूचे तो क्या नां थे इनका खुर्रम नाम था ठीक है और शाह जहां का जो पूँचा जाएगा स्याह कलम के चित्र साह जहां काल में बनाए गए यह कौन सी प्रवदी थी तो याद रखना है काली स्याही से निर्मित जो चित्र थे वो ठीक है और शाह जहां काल की चित्र कला में चित्रत लगू चित्रों में जो अधिक चित्रत हैं वो क्या हैं रंग म शाह जहां की चित्र शाला थी इसका विशिष्ट हिंदू चित्रकार पूछे तो कौन था ये होनहार था ठीक है और गोवर्धन किस मुगल शासक का चित्रकार था तो यहीं शाह जहां का और सर्टामस रो ने शाह जहां को क्या भेट में दिया था तो घड़ी दी ठीक है और शाह जहां के समय मुगल चित्रकला का केंडर कहां था तो यह आपका दिल्ली था ठीक है और पात्षाह नामा पूछा जाता है कि पात्षाह नामा की रचाइता कौन है तो ये अब्दुल हमीद लाहौरी है कौन है अब्दुल हमीद लाहौरी है और अगर इसका टाइम पीर विंडिसर कैसर म्यूजियम लंदन में ठीक है पूछा जाएगा किस पूढ़े मुगल शासक को गलोब पर खड़ा दिखाया गया है तो यहीं है भाई साब कौन शाह जहां ठीक है और किस मुगल शासक ने सरवाधिक इस्थापत तिकला पर ध्यान दिया है शाह जहां नहीं औ और शाह जहां काल के प्रिशिद चित्रकार कौन-कौन है सुन लिजे मनोहर है नादिर है विचित्तर है गुवर्धन बालचंद कौन-कौन मनोहर नादिर विचित्तर और गुवर्धन बालचंद ठीक है तो यहां तक के लिए हुआ पूछा जाता है शाह जहां कालीन चित् अध्यम में और संग्रहीत कहां है राश्ट्रिय संग्रहाले नई दिल्ली में सुरक्षित है और बनाया किसने है ये भी याद रखना है तो उस्ताद फकीर उल्ला खान ने कबीर एवं रैदास चित्र को बनाया है ठीक है और साह जहां के काल का चित्र है ये पूछा जाता है स जो चित्र कला का परम प्रेमी सिद्ध हुआ था तो ये कौन था ये दारा शिकोर था ठीक है और चालीस चित्रों का मुरक्का या फिर कह दीजे चित्राधार जिसे हम एल्बम बोलते हैं जो अब इंडिया ओफिस लाइबरेरी लंदन में सुरक्षित है ये किसका बनाया महल के जरोखों के नटों के करतब देखते हुए मुगल बातशाह शाह जहां के जेस्ट पुत्रदारा शिकोर है ये किस काल का है ऐसे पूछ लेता है तो ये शाह जहां काल का है हमने क्या बोला है क्या है महल के जरोखे से फिर से सुन लीजे महल के जरोखे से नटों के शहिर्शाह के फिर से बोल देते हैं ठीक है ये लाइन थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाती है लंबा है ना ये चित्र का नाम जो है ना ये लंबा है पूछा जाता है कि महल के जहरोखे से नटों के कर्तब देखते हुए मुगल बादशाह शाह जहां के जेश्ट पुत्र दाराशिको है ये जो चित्र है ये सुरक्षित कहां है राश्ट्री संग्रहाले नई दिल्ली में और किसके काल का है तो शाह जहां के काल का है तो ये समझ में आ गया होगा ठीक है ये थोड़ा सा लंबा है तो बोलने में दिक्कत हुई थी थोड़ी ठीक है पूछा जाएगा दारा शिकोह शूफी संत के साथ ये जो है ये भी शाह जहां के काल का है ये चित्र कहां सुरक्षित है तो ये भी राष्ट्री संग्रहाल है नई दिल्ली में है और पूछा जाता है कि किसने मुहम्मद खान नामक चतेरे से एक मुरक का या फिर एल्बम बनवा कर अपनी पतनी नादीरा बेगम को भेट किया था तो किस ने किया था तो यही थे आपके दारा शिको ठीक है और पूछा जाता है कि 1740 से 50 इसवी के टाइम पर टैंपरा एक सेकेंड आगे लिख देते हैं थोड़ा सा हलका सा क्या हमने बोला 1740 से 50 इसवी के टाइम पर टैंपरा माध्यम में याद रखना है टैंपरा माध्यम से चित्रित है और यह सुरक्षित कहां है नई दिल्ली में सुरक्षित है यह जो चित्र का बात हो रही है यह चित्र का नाम है दारा सिकोह की बरात का चित्र कब बनता है 1440-50 के बीच में और किस माध्यम में टैंपरा माध्यम में सुरक्षित कहां है नई दिल्ली में दाराशिकोहे की बरात है इसका चित्रकार पूछा जाता है तो ये है हाजी मदनी ठीक है ऐसे ही पूछा जाता है एक चित्र और है फुल जड़ी से खेलती हुई युगती ये भी शाह जहां के ही काल का है और रखा कहां इसको नई दिल्ली में रखा गया है ठीक है और पूछा जाता है शाही हाती पर सवार मुगल बादशाह शाह जहां ये कागज पर टैंप किसका काल का है? तो ये भी शाह, जहांं के ही काल का है, और इसको भी कहां रखा गया है? नई दिल्ली में ही ही रखा गया है. ठीक मुझा? याद रखना है. ऐसे ही एक और चित्र है, मुगल बादशाह, शाह जहां का सबसे चोटा पुतर सहजादा मुराद बक्ष ये बना हुआ है ये जो चित्र है ये बना हुआ है कागजपर टेम्परामाध्यम से शाह जहां के काल का है और ये चित्र कहां सुरक्षिद है तो ये रास्ठी संगरहाले नई दिल्ली में इसको रखा गया है ठीक है यादतना है ऐसे ही एक और है प्रणाय रत यूगल चित्र का नाम क्या है प्रणाय रत यूगल है ये किस माध्यम में बनता है कागच पर टैंप्रा माध्यम में बनता है किस के काल का है शाह जहां के काल का है कहां रखा गया है रास्ट्री संगरहाले नई दिल्ली में ठीक है तो ये चारपाँच जो चित्र हमने बता है बहुत important है ठीक है इसको याद कर लीजे आगे चलते हैं तो पूछा जाएगा कि शाहर जहां कालीन चित्र मेवार के राजकुमार राणा भीम जितने भी बोल रहे हैं इनको अच्छे से समझ लीजे साहर जहां के ही काल के अभी बा ठीक है पूछा जाएगा ताज महल का निर्मार किसने करवाया शाह जहां ने करवाया था और ताज महल को जो बनाने मतलब की बनवाया गया है वो मतलब किसने बनवाया है शाह जहां ने लेकिन इसका टाइम पीरियड क्या है 1632 से 53 के बीच में और इसके इस्थापत्तकार क निर्मार कहां करवाया था तो ये आगरा में करवाया था समझते जाएगा सारी चीज़े बहुत important है ठीक है पूछा जाएगा शाह जहां की सर्वोत क्रष्ट इस्थापत तिक्रती क्या मानी गई है तो यही आपकी ताज महल और कौन सी इमारत बरगा कार है तो यही आपका जो ताज महल है ना ये बरगा कार है पूछा जाता है ठीक है और शाह जहां ने लाल के लिए की नियू जो है कहां रखी दिल्ली में रखी थी और कब रखी थी 1649 में कहां पर दिल्ली में कौन सी लाल के लिए की याद रखना है, सारी चीज़े बहुत important है, आप लोग अगर सुन रहे होंगे, अच्छे से समझ रहे होंगे, अगर पढ़ने की लालसा है अंदर आपके, तो सच में आपको class बहुत important लगेगी, अगर आप cable time pass के लिए हैं, तो आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला है, आप का पढ़ना बेकार है, ठीक है, चली, पूछा जाएगा मयूर सिंगहासन, यहाँ से question खूब पूछा जाता है, इसको समझ ये का, पूछा जाएगा मयूर सिंगहासन, जो है, जिसे हम तक्ते ताउस बोलते हैं, यह कहां रखा गया है, तो यह दीवाने खास दिल्ली के लाल के लिए में ही रखा गया है, ठीक है, याद रखना है, और मुगल काल का स्वर्ण योग किसके काल को कहते हैं, पहले भी बता चुके हैं, तो शाह जहां के काल को, ठीक है, देखे, question पूछा जाता है, कि साह जहां के काल को मुगल काल का स्वर्ण योग मानने के संबंद में क क्या महत्वपूर्ण कारग थे ऐसे करके question पूछा गया है तो हम आपको बता देते हैं उसमें जो option सही माना गया था ना सामराज जी की सीमा में विस्तार था क्रशी का विकास था सिक्षा एवं साहित का विकास था और कलात्मक विकास था इसी वज़े से हम शाह जहां के काल को मुगल काल का भी सुर्ण युग कहते हैं ठीक है याद रखना है और इस थापत का तो कहते ही है आगे चलते हैं तो संश्कती के महान कभी जिसे सहनशाह ने महा कभी राय की उपादी दी थी सहनशाह नहीं साह जहां हम बर बर शहनशाह बोल देते हैं याद रखेगा अगर ह जहां कभी राय की उपादी किसको दी थी तो यह जगनात को दी थी किसको दी थी याद रखना है जगनात को दी थी ठीक है और शाह जहां का प्रियर राग कौन सा था तो यह राग धुरूपत था क्या था राग धुरूपत था ठीक है तो यहां से जो आपके शाह जहां से रि पूछा जाएगा औरंगजेब का जन्म कब होता है तो इनका जन्म 1618 को होता है कहां उज्जैन के निकट दोखद नामक इस्थान पर होता है और शाह जहां की जो प्रिपत्नी मुम्ताज महल थी इनके पेट से होता है ठीक है और कला का द्रोही शासक पूछा जाए तो कौन थ और पूछा जाएगा कि किस समराट ने चित्रकला को धर्म ने शिद्ध घोसित कर दिया तो यही औरंगजेब था ठीक है और मुगल शैली का हराश जो है किसके टाइम पे होता है तो यही औरंगजेब के और बीजापुर का घेरा किसके समय चित्रित किया गया है तो याद है और अंगजेब और अपनी प्रियतमा राणा दिल के साथ साह जहां दारा शिको है सौरी शाह जहां नहीं शहजादा यह पता नहीं आज हम शाह जहां और शहन शाह बहुत निकल रहा है मुझे सुनिएगा फिर से हम बोल देते हैं शित्र का नाम अपनी प्रियतमा राणा द पूछा जाता है तो ये कागज पर गज़ा से बनता है। टैंपरा माध्यम प्रस्ट चुप्रादि ब क्या chief में सुरक्षित राश्टी पूंचा जाता है। जर्वंगल शासकों के चित्र किस मुगल शासक की आगया से बने थे। औरंग जेव होगा अंसर लाल के ले के अंदर मोती मस्जद का निर्माड किस ने करवाया औरंग जेव ने करवाया और औरंग जेव ने अपनी प्रिपत्नी रभिया दुर्रानी की याद में 1678 में ये important है याद रखना है यही है आपका चलिए चला गया है वो खैल यही से पताना शुरू कर देते हैं ठीक है हाँ तो हमने क्या पूछा आप से कि ताज महल की जो फूहर नकल कही गई है वो कौन सा है मगबरा बीबी का मगबरा है और दक्षड का जो ताज महल है वो क्या है वो भी आपका बीबी का मगबरा है ठीक है तो यहां से आपके औरंगजे भी complete हो जाते हैं अब थोड़ा सा कुछ चो प्रशिद चित्र हैं उनको देख लेते हैं ठीक है चले तो देखते हैं मुगल शैली के कुछ प्रशिद चित्र ठीक है पहला चित्र है आपका सलीम का जन्म आनंदोत सव तो ये किसमे वर्नित है तो ये आपका अकबर नामा में है चित्रकार पूछ ले तो संकर, केशव, धरमदास ये सभी है ठीक है याद रखना है दूसरे नमबर पर पूछेगा आपसे कि दरबार में राजदूद त्वारा ज इसमे वर्नित है ये चित्र है सारे ठीक है ये किसमे बना है तो अकबर नामा में है ऐसे ही विजय अकबर का सूरत प्रवेश ये किसमे दिखाये गया है ये भी अकबर नामा में है और बाबर बगीचे में दावत करते हुए ये किसमे है ये बाबर नामा में है ठीक है और इ हाथ में गलोब लिए जहागीर ये किसमे है तो ये भी जहागीर नामा में है और अकबर की शबीह को हाथ में लिए जहागीर ये किसमे है ये भी जहागीर नामा का है और शहजादा खुर्रम का तुलादान करते हुए जहागीर ये भी जहागीर नामा का है ठीक है इसमें बना ख्यान देते हुए ये भी जहांगीर युक का चित्र है और अगर चित्रकार पूँच ले तो कौन है विचित्तर है ठीक है और फिर हमने बताया था तक्ते ताउस पर शाह जहां ये किसमे बना हुआ है तो ये पातशाह नामा में बना हुआ चित्र है कंधार का घेरा ये किसम नामा में और बीजापुर का घेरा ये किस में है और अंगजेव युक्का है ये और युगा शाह जहां तो ये शाह जहां के टाइम का है चितरकार है अबुधाशन ठीक है तो ये कुछ फेमस चित्र थे जो आपसे पूछे जा सकते हैं कि किस पुस्तक में बढ़नित है किस ग चित्रों में दिखता है तो ये राजसी वैभव किसमें है मुगल चित्र शैली में और कौन सी शैली में प्रकती का भावनात्मक चित्र नहीं हुआ है तो याद रखना है ये मुगल में नहीं हुआ है ठीक है और मुगल यूग में सर्विस्रेष्ट कागज कौन सा माना गया ह तो ये समरकंदी जो कागस था माना क्या है ठीक है पूछा जाता है कि यहां पर कितने प्रकार के कागस प्रशलित थे मतलब मुगल योग में कितने प्रकार के कागस थे प्रशलित थे तो आठ प्रकार के पहला है दौलताबादी दौलताबाद जो की प्राचीन देवगिरी मे बनने वाला कागज था थिक है दूसरा है खटाई ये उत्री चीन के खटा नगर में बनने वाला कागज था थिक है पूछा जैता है important है कि ये पूछ लेगा कि जैसे पूछ लेगा कि हृरीरी कागज कौन से काल से संबन्दित है तो मुगलकाल से, नुखैयर कहां से है, तो मुगलकाल से, ऐसे पूछ लेगा, तो याद रखिएगा, पहला हमने बताया, दौलताबादी कागज, जो की दौलताबाद से है, ठीक है, ये प्राचीन दिवगरी में बनने वाला कागज था, दूसरा हमने बताया, खटाई, ये उत्री चीन के खटा नगर में बनने वाला कागज था, तीसरा हमने बोला, आदिल शाही, चोथा है, हरीरी, चोकी ये रेश्मी है, ठीक है, और फिर आता है, सुल्तानी कागज, ये समरकंदी है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं, और निजाम शाही, और फिर आजाएगा गौनी, अबरेज में बनने वाला कुछ पीला कागज क्या कहलाता है, तो गौनी कहलाता है, ये सब मुगल काल के ही कागज है, ठीक है, और पूछ लेगा ऐसे ही नुखैयर, नुखैयर जो है, ये पानी लगा कर सुखाया हुआ कागज होता है, ये किस काल में है, तो मुगल युग म कहते हैं ठीक है और परदाज किसे कहते हैं तो तूली का द्वारा पास पास खीची गहीं रेखाएं अत्वा कह दीजे बिंदू लगा कर छाया प्रकास दिखाना परदाज कहलाता है ठीक है ऐसे ही कद कैंडा किसे कहते हैं तो आकरती की ठीक उचाई को कद और अंगों के उच पूश लेगा चरबा किसे कहते हैं तो हिरन की खाल की जिली पर जो रेखांकन होता था उसे हम चरबा बोलते थे ठीक है और दिशा के आधार पर मुखाकरतियां कैसी बनती है कितने प्रकार की तो ये साथ प्रकार की बनती है इसके आधार पर दिशा के आधार पर ठीक है और म मिनियचेचर शैली से. लाफ़िर के अनुसार भारत में चित्रकला का जन्म कहाँ होता है? दर्वाबं में. ठीक है? और मूरक्का क्या था? तो ये सूच में चित्रकला के एर्बम ठीक है? और मुगल कला कैसी कला थी? तो दर्वारी थी. अभी हमने उपर ही बताया है और मुगल शैली में किस प्रकार के विश्यों का अभाव है तो याद रखना है यहां हमें घरेलू जीवन नहीं मिलता देखने को ठीक है याद रखना है और मुगलों की दरबारी भाशा कैसी थी तो यहां की जो मुगलों की वो थी भाशा कैसी फार्सी थी और किस miniature painting में अलंकरित border का प्रियोग किया गया है तो मुगल शैली में वर्तना का मतलब क्या होता है तो रंगों की सहायता से गोलाई दिखाना ही वर्तना कहलाता है ठीक है और मुगल शैली में कितने प्रकार के रंगों का प्रियोग हुआ था तो यहां तीन प्र और मुगल शैली का चित्रण विधी देखे यहां की चित्रण विधी बहुत फेमस है और पूछी भी गई है पूछ लेगा कि गदकारी जो ये चित्रण विधी है वो कौन से वंश से संबंदित है तो ये मुगल काल से लिख लीजे पहला है टिपाई दूसरा हो गया गदकार खुलाई फिर हो गया घुटाई तो इन में से कोई भी नाम पूछ ले ये सब कौन से शैली तो ये सब कौन से शैली से संबंदित है ये आपकी इरानी शैली का विशेसकर हाशियों के अंकन में प्रभाव मिलता है देखने को ठीक है उमीद बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है हर एक एक पॉइंट को किलियर करते हुए चल रहे है ठीक है आगे चलते हैं आगे चलते हैं नेक्ष्ट पर चलिए देखे पूछा जाएगा अब देखे यहां से जो आपकी विशेस्ताएं थी न ये कम्प्लीट हो जाती है ठीक है विशेस्ताएं कम्प्लीट हो जाती है अब हम चलते हैं दक्षिन भारत में जो स्थित स्वतंत्र राज्य है उनके बारे में बात कर लेते हैं ठीक है यही मुगलकाल से ही related है ठोड़ विक्षित होती है तो जैसे आपको नाम में ही समझ में आ रहा है बंगाल में ही विक्षित हुई होगी तभी इसका नाम बंगाल शैली पड़ा है ठीक है इसका टाइम पीरियट पूछ ले कि बंगाल शैली का जो विकास होता है उसका टाइम पीरियट क्या है तो 1905 से लेकर 20 क बीच में होता है ठीक है और बंगाल चित्र शैली ने आधाशला रखी है कैसी आधनिक भारती चित्रकला की ठीक है ऐसे भी पूछे जा सकता है कि भारती आधनिक चित्रकला का यतिहास कहां से आरंब होता है तो यही आपके बंगाल शैली से ठीक है कुछ भी गुमा के पूछ ऐसे भी पूछ सकता है कि भारती चित्रकला के पुनर जागरं duplicate का स्रेक ह स्कों जाता है तो यही आपके बंगाल शेली जाता है और भारत में प्रफम आदुनिक कला आंदोलन मतलब बंगाल इस्कूल का नित्रत्य किस ने किया था तो ये आजाता है अपने अवनी बाबू मतलब अवनींद्रनाथ टैगोर ठीक है बंगाल में एक नवीन कला आंदोलन इसके सहयोग से आरंब हुआ तब भी आंसर होगा आपका अवनींद्रनाथ हम आपको पूरे फैक्ट बता रहे हैं कि कैसे question पूछा जा सकता है ठीक है हर चीज को अच्छे से समझना है ठीक है पूछा जाएगा बंगाल पुन्रुथान युग के प्रवर्टक कौन है तब भी आंसर अवनींद्रनाथ टैगोर ठीक है या फिर अवनी बाबु बोल दीजे भारती चित्रकला की नवीन जागरती के पिता कौन है तब भी आंसर आपका वही रहेगा चाहे जितनी लैंग्वेज घुमा ली जाए ठीक है पुनर जागरन आंदोलन के कर्णधार कौन बने तब भी आंसर एक ही रहेगा अवनींद्रनाथ ठीक है ऐसे भी पूछा जा सकता है उल्टा करके कि अवनींद्रनाथ ने जिस छोटे से स्कूल की इस्थापना की थी वो कौन था कौन था बंगाल शैली थी या फिर भंगाल शैली था और भंगाल कला शैली जो है वो कौन सी टेकनिक के लिए जानी जाती है तो ये आपकी वास टेकनिक के लिए जानी जाती है कौन सी टेकनिक वास टेकनिक के लिए और भंगाल शैली के चित्रकारों ने कौन सी टेक्निक का प्रियोग किया तब भी आंसर आपका वास टेक्निक रहेगा भारत में वास चित्रन पद्दती कहां से आई है ये भी याद रखना है ये आपके जापान से आई है कहां से आई है ये जापान से आई है ठीक है आगे बढ़ेंगे तो पूछा जाएगा वॉष टकनीक की रेखाएं भारती कलाओं से प्रेरित हैं लेकिन जो टेकनिक है कहां की है तो या तो जापान दे देगा या तो चीन दे देगा मतलब चीनी जापानी कुछ भी दे सकता है तो आपको याद रखना या तो दोनों ही द फिर से एक प्रेशन पूछते हैं थोड़ा सा लॉजिक लगाईएगा पूछा जाएगा कि पुनर जागरती आंदोलन का मतलब क्या है इसका मतलब है कि पास्चात्य प्रभावों को नकार कर भारतीय परंपरा मूल्यों को पुनह इस्थापित करना ही क्या है पुनर जागर का इवी हैवल कौन थे तो यह कलकत्ता कला इसकूल के प्रिंस्पल थे जो आपका कलकत्ता इसकूल कला है या फिर बोल दीजे यही तो कौन थे मतलब प्रिंस्पल कौन थे कलकत्ता कला इसकूल के अर्नेस्ट वैनफिल हैवल थे जिनने हम सौट में इवी हैवल बोल देते ह ठीक है और पूझा जाता है कला महा विद्याले के प्रधानाचारी के रूप में ईवी हैवल ने अपने विद्यार्थियों को कौन सी शैली के लगू चित्रों की प्रतिली भी बनाने के लिए प्रोच साहित किया था तो ये थी आपकी मुगल क्या थी मुगल थी ठीक है और आ अमेरिका में किसकी बात हो रही है आनंद कैंटिस कुमार स्वामी की ठीक है कहां जन्म होता है कोलंबो स्री लंका में और अमेरिका में मैसाच्वेट में इनकी मृत्व होती है ठीक है एक क्वेश्चन पूछा जाता है अभी केवल बंगाल शैली की बात हो रही है फिर हम प रोथिनस्टीन किसके मित्र थे तो ये अपने अवनी बाभू के मित्र थे कौन विलियम रोथिनस्टीन ठीक है और इंडियन सोसाइटी ओफ अध्यक्ष या फिर कह दीजे सभापती कौन थे तो ये लॉर्ड किचिनर थे कौन थे लॉर्ड किचिनर थे इंडिया सोसाइटी ओफ ओरियंटल आर्ट में कितने सदस थे तो यहां आपके टोटल 35 सदस थे जिसमें से 30 अंग्रेश थे और 5 जो थे वो अपने भार्टी थे ठ प्रदर्सनी कब और कहां आयोजित हुई थी तो इसकी पहली जो प्रदर्सनी थी ना 29 जन्वरी 1908 में लगती है ठीक है 29 जन्वरी 1908 को गौर्मेंट कॉलेज ओफ आर्ट कोलकाता के प्रांगण में आयोजित हुई थी ठीक है और पूछा जाएगा कि जो आपके आनंद कें इसकुमार स्वामी है इनकी कौन सी पुस्तक बहुत फेमस है तो इनकी पुस्तक का नाम है कला एवं श्वदेशी क्या नाम है कला एवं श्वदेशी जो 1913 में ये प्रिकासित की जाती है ठीक है पुस्तक का नाम है कला एवं श्वदेशी और भारती कला जगत में यूरोप परिशेवर कलाकार थे इन्होंने ही किया था ठीक है और बंगाल शैली को ही दूसरी शैली मतलब कहा जाता है दूसरी शैली में मतलब ठाकुर शैली भी बोलते है ये है मतलब मतलब बंगाल शैली का ही दूसरा नाम क्या है ठाकुर शैली है ठीक है और उनीश्मी शताब्दी म शास्कों ने स्थापित किया गया था ठीक है एक क्वेश्चन पूछा जाता है रिसिदा पूछा जाता है हिसीदा कौन था तो ये जापानी चित्रकार ठीक है और Oकakura जापान से भारत कब आता है ये 1902 में आता है Oकakura कौन था ये भी जापानी कलाकार ठीक है प्रशिद पुस्तक का नाम है Ideals of the East क्या नाम है Ideals of the East ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे चलते हैं तो पूछा जाएगा रूपम नाम के कला पत्रिका है आता मतलब की पूछा जाता है आपसे कि रूपम नाम के पत्रिका है इसका प्रकाशन 1919 में किया गया था और कहां से कलकत्ता से किया था और इसको किस ने किया था स्टार्टिंग O.C. गांगुली ने किया था जिनको हम बोलते हैं अर्धिन्दु कुमार गांगुली ठीक है पूछा जाता है कि राजेंद्र लाल मित्र थे प्लस यतींद्र मोहन इन्हों ने किस संस्था की स्थापना की थी तो इन दोनों ने किस की स्थापना की थी उद्योक कला संस्थान की स्थापना की थी और कप की थी 1904 में की थी ये क्वेशन खूब पूछा जाता है कौन कौन थे राजेंद्र लाल मित्र थे दूसरे यतींद्र मोहन थे इन दोनों ने मिलकर 1904 में किसकी स्थापना की उद्योक कला संस्थान की तो ये बंगाल शाली की कुछ मोटी-मोटी जनकारी थी अब हम बढ़ते हैं सीधे अवनींद्र नाथ टैगोर की तरफ चलिए तो देखे हमें क्या पढ़ना है अवनींद्र नाथ टैगोर पढ़ना है और अवनींद्र नाथ टैगोर से संबंधित जितने भी fact बन सकते हैं बहुत अच्छे से समझाएंगे हर fact को पढ़ लिजेगा यहां से बाहर question जाने की संभावना नहीं रहेगी बहुत कम रहेगी क्योंकि यहां आपको हर चीज मिल जाएगी अवनींद्रनाथ टैगोर चलिए हैडिंग डाल दें फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा चलिए समझते हैं अवनींद्रनाथ टैगोर ठीक है तो सबसे पहली बात की अवनींद्रनाथ टैगोर का जन्मे कब और कहा होता है तो याद रखना है 7 अगस्त 1871 को जो रांसको कलकत्ता मतलब पस्चिम बंगाल में इनका जन्म होता है ठीक है और अवनींद्रनाथ टैगोर का विवाह किस से होता है तो इनका विवाह सुहासनी देवी से होता है किस से होता है सुहासनी देवी से होता है और कलकत्ता कला विद्याले के प्रथम भारती प्रधाना चार आइस्थाई रूप से कौन थे तो यही आपके अवनींदरनाथ टैगोर थे और बंगाल कला आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे तब भी अंसर यही रहेगा और बंगाल चैली के संस्थापक चित्रकार कौन थे तब भी अंसर यही रहेगा कुछ भी घुमा कर पूछ ले आपको मालूम होना चाहिए जो मेन आदमी है वो कौन है अवनींदरनाथ टैगोर है ठीक है अब देखिए अवनींदरनाथ टैगोर ने एक गरंथ लिखा है जो बहुत पूछा जाता है और वो कौन-कौन से गरंथ है सभी गरंथ को बहुत अच्छे से पहलीजिए ठीक है तीन-चार है उनको अच्छे से लिख देते हैं समझ लीजिए पहला है आपका शकुंतला पहला कौन सा है शकुंतला इसको कब रचना कि गई है इसको कि गई है 1895 में दूसरे का नाम है भारत शिल्प परिचे इसको कब लिखा गया उनीस सो नौ में लिखा गया है फिर आता है शडंग सडंग को कब लिखा गया है 1914 में लिखा गया है और फिर है बंगलार व्रत क्या है बंगलार व्रत इसको लिखा गया है 1919 में 1919 में ठीक है चलिए तो क्या बताया हमने अवनींदना टेगोर द्वारा जो रचित गरंथ है कौन-कौन से है सकुंतला है 1895 में भारत शिल्प परिचय है 1909 में सडंग है 1914 में बंगलार वृत है 1909 ठीक है इसको याद कर लीजिए बहुत पूछा जाता है आगे चलते हैं आगे बढ़ते हैं तो खूछा जाएगा अवनींद्रनाथ टैगोर के शिस और बंगाल शैली में कार करने वाले कलाकार कौन-कौन है तो इनको भी देख लेते हैं जो अवनींद्रनाथ टैगोर के अबनी बाबू के जो शिस हैं उनकी सूची देख लीजिए फटा-फट से ठ नंदलाल बोस हो गए असित कुमार हलदार हो गए डी पी राय चौदरी हो गए फिर है शैलेंद्रनाथ मुख मतलब शैलेंद्रनाथ टे हो गए मुकल चंद्र डे शार्दा उकील हो गए सुरेंद्र गांगुली रवी शंकर रावल और और है यार चुगताई के वैंक टप ठीक है तो इस तरह से इनके जो शश्यों की सूची है वो हमने आपको बता दी एक बार फिर से सुन लीजे फिर से सुन लीजे छेतिन नाथ मजूमदार नंदलाल बोस असित कुमार हलदार देवी प्रशाद रह चौदरी और सैलेंद्रनाथ डे मुकल चंद्र डे शार्दा उकील, सुरेंद्र गांगुली, रवी संकर रावल, एयार चुगताई के वैंक टपना ठीक है इस तरह से आपके बता दी है पूछा जाता है भारती शिल्प सडंग के लेखक कौन है अभी हम पीछे बता चुके हैं कौन है तो ये आपके अवनी द्रनाथ टैगोर है ठीक है आगे चलते हैं तो पूछा जाएगा कि जापानी वाश टैक्निक की सिक्षक किस से इन्होंने प्राप्त की थी अभी हमने आगे ही बताया था कि वाश टैक्निक जो है ये बंगाल शली की प्रमुख देखने को मिलती है और इसके जो मतलब जनक माने जाते हैं भारत में वो अवनी द्रनाथ टैगोर माने जाते हैं अवनी बाबु माने जाते हैं और इस वाश टैक्निक की जो सिक्षा ली इन्होंने किस से ली है तो ये याद रखना है यको हामा तैकान और साथ में हिशीदा इन दोनों से इन्होंने सिख्षा ली है ठीक है और अवनीदना टैगोर कलकत्ता आर्ट इस्कूल के आइस्थाई प्रिंस्पल ये कब बनते हैं 1905 में बनते है इनकी एक प्रशित दिक्रत उच्छी पड Damto करती है औरंगजेव का बुढ़ापा पूचह जाता है और झेब का बुढ़ापा जो है किसका है तो यह आपके अपनी बाबू का चित्र हैं ठीक है सारे इफप्ट समझके जाना है और पूछा जाता है कि औरंग जेव का जो बुढ़ापा है या फिर और बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो एक क्वेशन पूछा जाता है कमल पत्र पर असुरुपात क्या है कमल पत्र पर असुरुपात ये आपका कागज पर जलरंग से बनता है संग्रह की बात की जाए तो भार्दी संग्रहा ले कोल काता में इसको रखा गया है ठीक है और बनाय इतालियन कलाकार इक ग्लहार्डट्ट कि गमिनाते आपके रचना पूूचि歌 है और किया और ऑवनेलंक गम references बनाया हैं में बनाया था जब बंगाल विभाजन हो रहा था तब ठीक है और सांध दीब भी बनाया है और पूछले का कौन से टेक्निक में तो यही आपकी जापानी वॉस्ट टेक्निक में बनाया है ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे पूछा जाएगा कि ऐसे देखे एक क्वेशन ऐसे भी पूछा जा चुका है आपके पिछले एक्सामों में कि अवनिना टेगोर द्वारा बनाये गए किस चित्र ने क्रांतिकारियों में नय जोश का संचार किया था तो यह वही चित्र है 1905 वाला भरत माता का जिसने ज जोश भरा था ठीक है next question है कि गणेश जननी ये क्रती किसकी है गणेश जननी किसकी है यह भी आपकी अवनि बाबू की है ठीक है कौन से माध्याम में बनी है तो यह कागजपर जलरंग से बनी है संग्रह की बात की जाए तो भारतिये संग्रहाल है कोलकाता में इसको रखा गया है और है किसकी अवनि बाबू की है ठीक है क्या नाम है गणेश जननी आगे बढ़ते हैं next पर तो आगे पूछा जाएगा अवनिना टैगोर का प्रशिद चित्र है नटीर पूजा नटी क्या है नटीर पूजा नटी विद एक तारा जो की पैस्टल माध्यम में बनता है आपको ठीक है आगे चलते हैं तो अवनिना टैगोर के द्वारा चित्रत एक प्रमुक्ष चित्र है मतलब चित्रशंखला है अरेबियन नाइट्स पूजा जाता है अरेबियन नाइट्स जो चित्रशंखला है यह किसकी है तो यह आपके अवनी बाबू की है और वाश च फेपर था इसके यूज करते थे ठीक है और समाझ की बुराईयों को अवनिंदेना टैगोर ने किसके माध्यम से औज अगर किया था तो इसके मुखोतों के माध्यम से और अवनिंदना टैगोर द्वारा बनाए गई काटम कुटम की कास्थ निर्मित क्रती है उल्लू बहुत है उल्लू जिसकी माप है आपकी 10 x 7 x 6 cm है इसकी है उल्लू की इसको सुरक्षित कहां किया गया है तो राष्ट्री आधुने कला संग्रहा ले नई दिल्ली में इसको रखा गया है ठीक है और अवनी नाट टेगोर की काटूं कुटूं की कास्थ मूर्तियां पच्छी के साथ आत्मे चित्र तूफान में पच्छी पात्र ये सब जो है ये सब भी कहां सुरक्षित है आपके राष्ट्री आधुनिक संग्रहाले नई दिल्ली में रखा गया है ठीक है आगे चलते हैं एक प्वेशन पूछा जाता है कि पैरिस में आठ फरवरी 1914 को इंडियन सोसाइटी और ओरियंटल आइट द्वारा आयोजित एक बड़ी प्रदरसनी में अवनीनरनात के किन दो जल रंगों के मतलब चित्र थे मतलब लोगों को बहुत आकरशित किया था ये दो जल चित्र थे बहुत आकरशित किया था तो वो कौन-कौन से चित्र थे पहला था मंदिर के शि याद रखना है बहुत मतलब की आकरशित की अथल लोगों को इन होने ठीक है आगे चलते हैं तो पूछा जाएगा सन 1921 सारे फेक्ट समस्ते जाना है सन 1921 से 1929 के बीच में अवनींद्रनाथ टैगोर ने कलकत्ता मतलब कलकत्ता विश्व विद्याले के रानी बागेस्वरी प पीट के अध्यापक पत पर रहते हुए व्याख्यान दिया था वो कहा मतलब की किस नाम से प्रशिद है तो यह बागेस्वरी शिल्प प्रभंधा वली बांगला भाशा में है इस से मतलब इस नाम से संग रही थे यह याद रखना है ठीक है और अबनींद्रनाथ टैगोर क की आत्मकथा का नाम क्या है तो इसका नाम है जोडासा कोर धारे क्या नाम है जोडासा कोर आत्मकथा का नाम क्या है जोडासा कोर धारे ठीक है याद रखना है और अबनींद्रनाथ टैगोर ने रवींद्रनाथ की किस पुस्तक के लिए 32 रेखा चित्र बनाए थे तो इनक की है ये रवींद नात की है इनकी इस पुस्तक के लिए 32 चित्र बनाए थे खुद इसने अवनीद नात टैगोर ने ठीक है आगे चलते हैं पूछा जाएगा अवनीनाथ टेगोर की सिश्या का नाम क्या था तो इनकी सिश्या का नाम था रानी चंदा क्या नाम था रानी चंदा नाम था और अवनीनाथ के सिश्य कला के प्रशार हेतू कहा कहा पर गए थे तो ये गए थे शांती निकेतन में न जाहोर में सम्रेंदनाथ गुप्त इनके साथ में मतलब कला प्रशार के लिए गए थे ठीक है याद रखना है एक बार फिर से सुन लीजेगा तो रीवीजन हो जाएगा ठीक है इस क्लास को कम से कम दो से तीन बार पहले न पूरा रट जाएगा आपको ठीक है पूछा और बच्चों के लिए किसक लिए बाबु ने लिखी है और माध्यम में बना है कागच पर वुसवा टेमप्रा माध्यम में और The Introduction to Indian Artistic Anatomy ये किसकी पुस्तक है तो ये भी अवनींदरनाथ की पुस्तक है ऐसे ही यात्रा का अंत है ये चित्र किसका है ये भी अवनींदरनाथ का चित्र है 1913 का है ठीक है और कहा संग रही थे राष्ट्री आधुनिकला संग रहा ले नई दिल्ली में इसको रखा गया है ठीक है आगे पूछा जाएगा कि रवींदरनाथ के मतलब रुख जाएए आगे लिख देते हैं इसको ठीक है सन 1941 में रवींदरनाथ के महा प्रयान याद रखना है महा प्रयान तो सन 1941 में रवींदरनाथ के महाप्रयान स्रीषक चित्र को बनाने के बाद किसने अपनी को त्याग दिया था तो यहीं है आपके कौन अबनी रनात टैगोर मतलब अबनी बाबु ठीक है और अबनी दरनात का निधन कब हो गया था तो इनका निधन हुआ था 15 दिसंबर 59 1 क्यामद में हो गया था ठीक है और इनके प्रमुक्षित्र कौन-कौन से हैं इनको देख लेत हो गया गणेश जननी बुद्ध जन में बुद्ध और सुजाता तिस्स रक्षिता ताज महल शाह जहां की मृत्व जीवन संध्या कोहरा कोहरा वसंध्या दीवाली ये सब किसके हैं अवनींद्र बाबू के चित्र है ठीक है तो यहां से आपके जो अवनींद्रनाथ टैगोर थे, या फिर अवनी बाबू थे, ये कंप्लीट हो जाते हैं ठीक है तो आज जो हमने ये पढ़ाया है आपको इसको दो से तीन बार पढ़ लेना है आपको, जिससे कि आपको याद हो जाए ठीक है क्लास जीशारा लंबी ना हो इसलिए हम यहीं तक रखते हैं ठीक है, छलि ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, इतने से ही आपका काम हो जाएगा, ठीक है, फिर अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं, क्या नाम है, मुगल तथा दक्षिनी कला, ठीक है, पहले हम मुगल चित्रकला के जो कुछ फैक्ट है, थोड़ा बहुत समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम सीधे बाबर अकपर से सुरू करेंगे, ठीक है, चली, तो देखे सबसे पहले हमें जानना होगा कि जो मुगल कला है, अपनी मुगल चित्रकला है, इसका टाइम पीरियट क्या है, तो याद रखना है, ये 1556 से लेकर 1857 तक का हमें टाइम पीरियट मिलता है, ठीक है पूछा जाएगा मुगल चित्रकला का जो आदि स्रोथ है, वो कहां था, तो ये पूछा जाता है, तो कहां था समरकंद और हिराद, ठीक है, और कला का दुती स्वर्ण युग किसको कहा जाता है, मुगल काल को कला का दुती स्वर्ण युग कहते है, ठीक है, और पूछा ज पूछा जाता है जो हासिया बनाकर चितरण करते है इसमें फार्सी शैली का प्रभाव है ठीक है? और भारत में सबसे पहले जो इस्थिर चितरण हुए है जिसे हम इस्थिल लाइफ बोजते हैं ये कहां देखने को मिला है तो यहीं आपकी मुगल शैली में ठीक है और भारत में व्यापक रूप से जो शबीह बनाना आरंब हुआ ये भी मुगल शैली शे और सबीह कहते किसको है पोर्चेट को कहते है और दर्बारी चित्रकला का सम्मंद कौन से शैली से है ये भी आपकी मुगल शैली ये मोटी मोटी चीजे हमने आपको अभी स्टा करते हैं हर चीज को ठीक है अब यहां से स्टार्ट करते हैं हम बाबर को चले बाबर का टाइम पीरियड अगर देखा जाए तो क्या है 1526 से 1530 तक है ठीक है तो अब इसको समझते हैं तो इसको समझने से पहले एक चीज याद रखिएगा पूछा जाता है कि भारत में मुग 2383 में होता है कहां पर फरगना घाटी के अंदीजन में जो कि वर्तमान में उद्वेकिस्तान में है ठीक है और बाबर को कौन सी उपादी दी गई थी इसको पलंदर की उपादी दी गई ठीक है और बाबर ने अपनी आत्म कथा बाबर की आत्म कथा कौन सी थी तो जो के बा आगे बढ़ते हैं तो बाबर ने अपनी आत्म कथा तुजो के बाबरी जो थी क्या थी तुजो के बाबरी इसकी रचना किस भाशा में की है तो इनकी जो खुद की मात्र भाशा थी चगताई तुर्की में की है कौन सी भाशा में ता से तुर्गी तुर्की हो गया और ता से तो जो के बाबरी हो गया, ऐसे याद रखें, ठीक है, और तो जो के बाबरी जो है, इसी को हम बाबर नामा भी बोलते हैं, इसका फार्सी में अनुबात किया गया था, और फार्सी में अनुबात किस ने किया, अब्दुर्रहीम खान खाना ने किया था, ठीक है, याद रखना नूर अफगान बाग जैसे हम आराम बाग बोलते हैं कहां है आगरा में हैं इसको जयामितिए विधी से बनवाया था किसने बाबर नहीं ठीक है और बाबर ने आराम बाग या फिर कह दीजे नूर अफगान इस बाग का निर्मार कहां करवाय था ये भी खूब पूछा जाता तो याद अठना है आगरा में करवाय था हमने आपको बता दिया ठीक है आगे चलते हैं तो बाबर ने किस के चित्रों की आलोचना की थी तो इसमें बहिजाद के चित्रों की आलोचना की थी जो की ये एरानी चित्रकार था ठीक है और बहिजाद कहां का चित्रकार था ये पूर्ब का राफेल बोलते हैं ठीक है यहां तक समझ आया आगे चलते हैं पूछा जाएगा कि बाबर द्वारा भारत में लाई गई जो शाह नामा है इसकी एक सच्चित्र प्रती अंग्रेजों द्वारा चुरा ली गई थी ठीक है और यह चुरा कर कहां ले गई है ले बाबर के समय में पूछा काबूली बाग मसझेट है जो कहा है और बाबरी मसझेट कहा है यह आपके आयोध्या में है सभी जानते हैं कहां है आयोद्ध्या में है बाबरी मस्जित और इसके निर्मार की बात की जाए किस ने करा था तो ये बाबर का एक सेना पती था मीर बाकी इसने इसका निर्मार किया था यह थी बाबर की कुछ मोटी-मोटी चीजे जो आपके एक्साम में फैक्टरली पूछ ली जाती है अगे चलते हैं नेक्ष्ट आता है आपका हुमाय। अभी और भी बहुत सारे पैक्ट हैं अभी पढ़ते जाईए बस समझते जाईए कैसे हम आपको चुटकी में याद करवाते हैं तो हुमायू के बारे में समझते हैं तो इसका पूरा नाम क्या है नसीरुद्दीन मुहम्मद इसका पूरा नाम है यादत में है और हुमायू का जन्म कब होता है 6 मार्च 1508 में होता है कहां पर होता है काबुल में होता है ठीक है और हुमायू की माता का नाम पूछे तो ये माहम बेगम थी ठीक है और बाबर के चारों पुत्रों इसके कितने पुत्र थे मतलब बाबर के चार पुत्र थे हुमायू, कामरान असकरी और हिंदाल इसमें से जो सबसे बड़ा पुत्र था वो कौन था यही आपका हुमायू था ठीक है और हुमायू की जीवनी पूछा जाता है जैसे बाबर की बाबर नामा था वैसे ही इसकी जीवनी का नाम क्या है हुमायू नामा है ठीक है और कौन सा मुगल शासक है जो जोतिस पर विश्वास रखता था इसलिए वह साथ दिन साथ रंके के कपड़े पहन था तो यही अपना हुमायू जो जोतिस में विश्वास रखता था ठीक है? और पूछा जाता है कि 1556 इस भी को हुमायू की मित्व हो जाती है कब होती है? 1556 में इसकी मित्व हो जाती है याद रखना है और मतलब कैसे होती है? सेर मंडल जिसे हम पोथी खाना बोलते हैं इसकी सीडियों से गिलकर इसकी मित्व हो जाती है ठीक है? और लेनपून है एक है लेनपून एक विक्ति का नाम है लेनपून इसने हुमायू के विशे में एक वक्तव कहा है, उसको सुन लीजे क्योंकि ये पूछा जा चुका है एक्जाम में पूछा जाता है कि हुमायू जीवन भर लड़कडाता रहा और लड़कडाते हुए ही अपनी जान दे दिया किसने कहा था ये ये लेनपून ने कहा था ठीक है ऐसे ही एक क्वेशन और पूछा जाता है कि इरानी चित्रकार अब्दुश्यमत सीराजी और मीर सेयद अली इनको किस मुगल शासक ने सबसे पहले अपने दरवार में आमंदित किया था किसकी बात हो रही है पहला अब्दुश्यमत सीराजी प्लस दूसरा मीर सेयद अली ठीक है इन दोनों को किस में आमंदित किया था ठीक है और हमायों के दरवारी चित्रकार कहां के रहने वाले थे तो ये आपके कहां के एरान या फिर फारस कह दीजिए और हमायों ने किस कहान कि अमीर अम्जा कहानी के जो चित्र है वो किस पर बने हैं तो यह सूती कपड़े पर बने हैं और किसने कबूतर के पंख को काट कर चित्रकारों से उसका चित्र बनवाय था तो यही था हुमायू ठीक है और पूछा जाता है दिल्ली में जो दीन पनाह नगर है जिसे हम विश्यू का सरण इस्थल बोलते हैं देखे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि विश्यू का सरण इस्थल क्या है तो आपका दिल्ली में दीन पनाह नगर है ठीक है चित का नाम क्या है, किला एक कुहना नाम है, ठीक है, और हुमायू के अविश्कारों में एक चीज मिलती है, चहार ताक नामक नाव, कौन सी, चहार ताक नामक नाव मिलती है, इसके अविश्कारों में, ठीक है, यह आपके हुमायू थे, आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं अकबर के बारे में समझते हैं ठीक है अकबर के बारे में तो यहाँ से देखते हैं अकबर के बारे में सबसे पहले याद रखना है इनका पूरा नाम था जलाल-दीन मुहम्मद अकबर नाम था ठीक है याद रखना है और अकबर को और किस नाम से जाना जाता है ये पूछा जाता है सुनने जाता है अकबर ए आजम के नाम से जाना जाता है अकबर ए आजम के नाम से शहनसाह अकबर के नाम से और फिर महाबली शहनसाह के नाम से ठीक है ऐसे याद रखना है और पूछा जाता है अकबर किसका कि पौत्र था याद रखना है मुगल समराज के जो संसथापक थे जहीरु दीन मुहम्मत भावर इनका पौत्र था ठीक है और किसा पौत्र था Bingle March याद रखना हैं ठीक है और पुत्र किसका था तो ये हुमाईू प्लस हमीदा दोनों का पुत्र था ठीक है, हमीधा और हुमायू ठीक है, और अकबर के जन्म की बात की जाए कब होता है, तो इसका जन्म होता है 1542 में, कहां पर अमर कोट सिंद में, राजपूत शाशक थे, राढा बीरवल मतलब बीरवल के, मतलब आपके अकबर के समय में होता है जयाद रखना है ठीक है और पूछा जाता है कि अकबर का जो राज्या भी सेख हुआ था वो कितने वर्स की उम्र में हुआ था जब यह 13 साल का था तब हुआ था और कहां हुआ था कला नौर आपके पंजाब में पढ़ता है तो यहीं पर आगे पूछा जाता है कि अकबर का विवाह कब होता है तो 1562 में होता है ठीक है और आमेर के कच्छवाहा राजपूत भारमल की पुत्री थी जोदाबाई इन से होता है उल्टा करके पूछ ले जोदाबाई किसकी पत्ने थी तो अकबर की तो याद रसना है एक चीज बहु जो नीती अपनाई थी वो इसी अकबर ने अपनाई थी ठीक है और अकबर के दरबार में 1580 इस्वी में फतेपुर सीकरी से आने वाले प्रथम जैस्विट मिशन का जो नित्त किया है वो किसने किया है तो याद रखना है ये फादर एका बीवा थे इन्हों ने किया था ठी इसे हम पूजा ग्रह कहते हैं इसकी स्थापना की थी कहां पर की थी ये की थी पतेपुर सीकरी में की थी ठीक है याद रखना है और पूछा जाता है जगत गुरु की उपाधी प्रदान किसको की थी अकबर ने ये जैना चार हरी विजय सूरी थे जिनको जगत गुरु की उपाधी पुर्णान की थी ठीक है और अकबर का मगबरा पूंचलि कहा है तो ये है सिकंद्राबाद में कहां है सिकंद्राबाद आगरा में पढ़ता है उतरपदेश में यह टिक है और अकबर के शासनकाल YE कृफ़। इस्थापत कौन सा है, यह याद रखना है, हुमाईू का मकबरा है, जो कि किसने बनवाया था, यह हाजी बेगम ने बनवाया था, ठीक है, और हाजी का मतलब पूच ले, क्या होता है, तो जिसमें मक्का में इस्थित इस्थल की यात्रक ही होती है उसको हम हाजी बोलते हैं, याद रखना है और पूछा जाएगा अकबर का मगबरा जो है इसका मगबरा जो है किसने बनवाया था तो इसका मगबरा इसके पुत्र जहां गीर ने बनवाया था ठीक है और मुगल शैली की नियू किसने रखी बोल दे तो अकबर ने रखी है और चित्रकला को प्रोथसाहि किस ने किया है तो यही अकबर ने किया है पूठ लेगा आ देखे ये question पूछा जाता है important है थोड़ा कि जो आईने अकबरी है इसके मुख्य शुत्रकार कौन थे किसके आईने अकबरी के आईने अकबरी के कौन थे तो याद रखना है केशव दास थे धरम दास थे और बसावन ये थे ठीक है पूछा जाएगा दीने इलाही धर में किसने चलाया है इंपोर्टेंट है कि 1575 में फतेपुर सीकरी में इन्होंने बुलंद दर्वाजा बनवाया था कौन सी विजय के उपलक्ष में तो ये गुजरात विजय के उपलक्ष में इन्होंने बनवाया था ठीक है और पूछा जाता है कि जो बुलंद दरवाजा है इसकी उचाई कितनी है तो ये लगभग आपका 134 फिट है ठीक है और पूछा जाता है कि शबी जो है सबी रचना का बड़े पैमाने पर जो आरंब होता है कहां पर होता है अकबर के ही टाइम पर और रूप चित्र का अकबर के ही टाइम पर बनते हैं ठीक है और मुगल शैली में जो व्यक्ति चित्रण को विशेश स्थान मिला है वो भी इसी के टाइम पर अकबर के टाइम पर ठीक है और भारत में दरबारी इतिहास लेखन की परंपरा की सुरुआत पूछे तब भी अकबर के समय में ठीक ह और पूछा जाएगा कि फिर यह चीज़े याद रखनी है, ठीक है सारी? आगे पूछा जा सकता है आप से, आगे पूछा जा सकता है कि किस गृंग का चितरण मुगल शैली में हुआ है? तो ये जो हरिवंश पुरान है ऐसे पूझे जाता है हरिवंश पुरान जो है इसका चित्रन कौन सी शैली में हुआ है तो ये मुगल शैली में हुआ है ठीक है और किस मुगल समराट ने महान संगी तक हरीदास से भेट की थी किस ने की थी तो ये अकबर है जिन्होंने भेट की थी ठीक है और अकबर के समय उसके तस्वीर खाने में कितने चित्रकार काम करते थे तो यहाँ पर 207 चित्रकार काम करते थे जिसमें से 56 प्रिशत हिंदू थे कितने 56 प्रिशत हिंदू थे ठीक है और अकबर कालीन चित्रकारों में सरवाधिक जो संख्या थी ना वो हिंदू चित्रकारों की ही थी ठीक है तो बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा थोड़ी सी भी क्लास अगर पसंद आया करें तो likewise कर दिया करें ठीक है अभी तो अकबर के बारे में बहुत सारी चीजे पहने हैं तो कि मेंली जो है आपके हिसाम में अकबर ही आपका अकबर मतलब बावर उमायू यह जादा नहीं है important लेकिन अकबर से जादा question पूछे जाते है ठीक है आगे चलते हैं तो अकबर के दरवार का प्रशिद छवी चितरकार कौन था तो यह आपका कौन था बसामन था और अकबरी दरवार मतलब पूछा जाता है अकबरी दरवार का जो व्यंग चितरकार था वो कौन था यही बसामन था और बसामन कौन सी जाती से था यह अहीर था ठीक है और अब्दूलकादिर बदायूनी ने किया है इसने हुसेन इबन अली बैज अलकासित में ठीक है और पूछा जाएगा वाक्यात ये बावरी इसकी मतलब पूछा जाएगा कि वाक्यात ये वावरी की अकबर कालीन प्रती में कितने हिंदू और मुस्लिम चित्रकारों का उलेख है वाक्यात ये बावरी की अकबर कालीन प्रती में कितने हिंदू और मुस्लिम चित्रकारों को देखने को मिला है तो ये हमें उनीज हिंदू मिलते हैं हिंदू चित्रकार और तीन मुसल्मान मिलते हैं तो तेरा चार कृस्वे है और वाक्यात ये बावरी में उनीज तीन है अब चलते हैं आगे पूछा जाता है कि जो बावर की एक प्रती सुरक्षित की गई है अकबर के समय में वह कहां की गई है तो ये आपके राष्टी संग्रहाल है नई दिल्ली में इसको किया गया है ठीक है और पूछा जाता है कि जो रसिक प्रिया का चित्र है जो संबवता बीरवल को भेंट स्वरूप देने के लिए बनवाया गया था कौन सा रसिक प्रिया कि कौन सी शैली में मिला है तो ये आ आगे एक चीज यार रखिएगा, जो केशव है ना हिंदु कभी केशव, इनकी करती थी रसिक प्रिया by 1621 के छित्रइद हnd रशप क्रती पिर से सुन लीजे, जो केसों हैं, इनकी रसिक पिरिया रचना है, जो की 1620 में होती है, ठीक है, और रसिक पिरिया के जो चित्र है, 32 चित्र बोस्टन संग्रहाले में हैं, और 12 चित्र जो है, कहां है, लिंदन और अमेरिका के निजी संग्रहाले में हैं, पूछा जाता है, य ये किस शासक के समय में चित्र बनवाए थे, किस मुगल शासक ने इसमें चित्र बनवाए थे, तो ये बनवाए थे, अकबर ने, किसमें बनवाए थे, अकबर ने बनवाए थे, याद रखना है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तो अकबर के चित्रशाला का जो मुख्य चित्र अगे चलते हैं मतलब की देखिए पूछा जा सकता है ऐसे कि जो मतलब जो मीर शेयद अली है वो किसकी चित्रशाला में काम करते थे तो उल्टा पूछ ले तब भी याद रखा है ठीक है आगे पूछा जाएगा कि अकबर के दरबार का जो स्रेष्ठ था वो कौन था वो अब्दुश्यमत था और मुगल चित्रकला में हिंदू विश्यों का पोशप कौन है तो ये आपका अकबर है ये पूछा जाएगा है ठीक है और अकबर ने अपनी दरबारी चित्रशाला जि कितने गुजराती थे गुजराती की बात आएगी तो 6 चित्रकार थे गुजराती और कौन सा मुगल कलाकार चित्रकार और सूलिपीकार ये दोनों था बताएगे कौन सा मुगल कलाकार है जो चित्रकार सूलिपीकार दोनों था ये आपके जो अब्दुश्यमत सीरजी है न नामा में सर्वस्रेष्ट चित्र कौन सा है तो ये सलीम के जन्म वाला चित्र है ठीक है याद रखना है और मतलब कब बनता है 1590 में और मतलब इसके चित्रकार कौन है शंकर है और संग्रे है लंदन में ठीक है याद रखना है और अकबर किस कहानी का बहुत शौकीन था तो ये अमीर हम्जा की कहानी का बहुत शौकीन था और अमीर हम्जा मतलब जो कहानी का शौकीन था वो कौन था अकबर था ये बता दिया आपको और पूछा जाता है किसके संद्रक्षन में हमजा नामा का चित्रांकन हुआ था तो ये अकबर के ही संदक्षन में हुआ था याद रखना है ठीक है आगे बढ़ते हैं तो किसके संदक्षन में हमजा नामा ये बता दिया और पूछा जाएगा दास्ताने अमीर हमजा इसमें जो चित्र है कितने बने हैं लग भख 4000 सो बने हैं ठीक है और पूछा जाता है दास्ताने अमेर हम्जा के जो चित्र बने है वो कैसे बने हैं तो 28 x 22 इंच लंबे चोडे सूती कपड़े पर बने हैं ठीक है और अमीर हम्जा की 61 परतिया जो है ये कहां सुरक्षित है तो यह आपके Museum of Applied Art Vienna Austria में रख्था गया है इसको ठीक है पूछा जाएगा कि निपुर पच्छी जो चित्रकार था मतलब अकबर के दरबार का पूछा जा रहा है यह अकबर के दरबार का जो निपुर पच्छी चित्रकार था वो कौन था तो यह आपका मिस्किन था कौन था यह मिस्किन था ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे पूछा जाएगा कि अकबर कालीन कृष्ण गोवर्धन कृष्ण गोवर्धन परवत को उठाय हुए जो कि Metropolitan Museum of Art New York USA में सुरक्षित है इसके लगू चित्र को 1585 से 90 के बीच में बनवाया गया था किसने बनाया था इसको तो इसको बनाया था मिस्किन था यह याद रखना है और किस मुगल शासक के काल में कला पर सर्म प्रथम पास्चात कला दिखाई देता है तो यह अकबर के ताइम है ठीक है और रामचरित मानस की रचना के समय मुगल शासक कौन था तो यही अपना अकबर था और किस मुगल शासक के समय में पहली बार भीती चित्रकारी की सुरुवात होती है तो अकबर की समय और पूछा जाता है कि बाबर का घोड़े पर से गिरना ये किस युग का चित्र है तो ये भी अकबर के ही टाइम का है ठीक है और रामायड अच्छे से समझेगा रामायड योग वसिष्ट हरी बंश इसके चित्र कौन सी शैली में बने है तो मुगल शैली मे और किसके काल में बने है तो अकबर के काल में बने है ठीक है हर चीज को अच्छे से सुनते जाना है क्योंकि सारे फेक्ट आपके एक्जाम के लिए important है आप लोग पढ़ रहे हैं तो आपको खुद समझ में आ रहा हुग ठीक है आगे पूछे जाएगा किस योग के चित्रो इसमें 378 पन्ने थे जिसमें से 122 पन्नों पर 144 पेज मतलब चित्र है 122 पन्नों पर 144 फिर से सुन लीजिए बाबर नामा की पोथी जिसमें से टोटल कितने हैं 378 पन्ने हैं जिसमें से 122 पन्नों पर 144 चित्र है ये सुरक्षित कहां है तो राष्ट्री संग्रहाले नई ठीक है आगे समझ में आगे बते हैं आगे पूछा जाएगा कि युद्ध के चित्र किस मुगल शासक के समय सबसे अधे कंकित होते हैं तो ये अकबर के टाइम थे और एक ही नाम के दो चित्रकार हैं जो मुगल तथा राजिस्थानी शैली के थे तो कौन है ये मनोहर है याद मान सिंग् डुतिय संगरहाले जैपूर में इसका संगरहण है ठीक हैं और सीरी कलम किस कलाकार की उपादी है सभी जानते हैं अब्दुर्षा हमार सीरी ठीक है औरDadsan काल में शील्प सास्थ की कौनसी पुस्तक लिखि оп scheme ऐगा है तो यहां शील्प रतम्हों से क्यों कि स्वेमें औरकिम्ह, कीरल के श्री कमार थी इंहोंग छाधि क्यों है टीक है और बाबर नामा के ऊपर के चित्र कहां पर बनाए गये हैं अकबर के शासंकाल में ठीक है और दास्ताने अमीर हमजा इसकी चित्रावली किस ने तैयार की है तो ये तबरेज निवासी थे मीर शेयद अली और शीरा जी इसके मतलब अब्शुद अब्दुश्मत ने की है ठीक है आगे चलते हैं तो बाबत सोन नदी पार करते तो ये जगननाक छुतेरे ने बनाया है ठीक है और मुगल कालीन चित्रकार दसवंत का गुरु कौन था तो ये ख्वाजा अब्दुश्मत था और किस मुगल चित्रकार ने भारती देवी देवताओं का चित्र किया है तो ये दसवंत ने किया है और अकबर कालीन तूती न कि रहता है 1560 part 500 pub अर्शथ में लिखते हैं घृक है और सुर्ण मंदर पूछे पूछाटा है कि सुर्ण मंदर अम्रत सर के लिए जो भूमी मतलब द्रीथी किस ने दी थी अक्वरण मंदर का निर्मान किस ने किया था तो गुरु अर्जुन देव deswegen 15 आगे बढ़ते हैं तो अकबर के समय तुर्की से फार्सी में अनुवाद बावर की आत्म कथा किस नाम से की जाती है तो ये है वाकियात ए बावरी जिसका टाइम पिरियड मिलता है 1589 ठीक है और अकबर के शाही पुस्तकाले कहा कहा पर थे तो ये आपके आहागरा में थे दि जो पोथी खाना है यहाँ पर लगबग 24,000 पुस्तके थी जिनका मूल करीब लगबग 6,000,000 रुपए था ठीक है और पूछा जाता है इंडिया ओफिस लाइबरीरी कहा है तो ये लंदन में है फटेपुर सीकरी की जामा मस्जित किस नाम से जानी जाती है तो ये शान ए सी से जहां गीरी महल इसका निर्मार किसने करवाय था तो ये एकबर ने करवाय था ठीक है और 1960 की फिल्म मुगले आजम में अकबर का चरित्र किसने निभाया था तो ये प्रथवी राज कपूर ने निभाया पूछा जाएगा मुगले याजम जो है कब आती है 1960 में आती है और अकबर का करेक्टर कौन रोल करते हैं सेव रिथवी राज कपूर ठीक है पूछा जाता है कि 2008 में आती है आश्टोस गोवरिकर द्वारा निर्देशित फिल्म जोधा अकबर कब आती है 2008 में आती है और इसमें जो अकबर और जोधा का चरित किया है मतलब रोल निभाया है किसने तो जो जोधा बनी थी वो एस्वर्य राय बनी थी और अकबर बने थे कृटिक रोशन ठीक है तो ये जो मूवी आती है कब आती है ये 2008 में आती है जोधा अकबर और मुगले आजम कब आती है 1960 मे जाते हैं ठीक है उमीद बहुत अच्छे से समझ में आया है चलिए आगे बढ़ते हैं तो आगे जो है ना अब हमें लगता है कि लास जादा लंबी ना हो जाए क्योंकि चैप्टर जो है काफी बड़े हैं तो एक काम करते हैं अकबर को अकबर को पढ़ा दिया है हमने है क्योंकि यह मुगल चैप्टर जो है थोड़ा लंबा है ठीक है चलते हैं आगे तो अब पढ़ते हैं जहांगीर के बारे में चलिए समझ लेते हैं जहांगीर को तो जहांगीर का टाइम पिरिएट कम मिलता है 1605 से 1627 में मिलता है पूछेगा इनका पूरा नाम क्या था जहांगीर का तो याद रखना है क्या नाम था मिर्जा नूरुद्दीन बेग मोहम्मद खान शलीम क्या नाम था मिर्जा नूरुतीन बेग मुहमद खान सलीम था ठीक है जन में कब होता है 1579 में होता है किसके गर्व से होता है जो जहांगीर है इसका विवाहे किस से होता है नूर जहां से होता है और नूर जहां का जो मूल नाम है ये महरुन निसा है ठीक है और नूर जहां का सम्द्ध किस वस्त कला से है तो इसका सम्द्ध चिकनकारी से है और पूछा जाता है कि जो नूर जहां की मा है उसका नाम है अस्मत बेगम इन्हों ने क्या किया था कि गुलाब से इत्र बनाने की विधी का अविस्कार किया था इनकी माने ठीक है पूछेगा जहांगीर का मगबरा कहां है तो यह आपके शहादरा लाहौर में है और सहजादा सलीम की जो प्रेसी थी मतलब प्रेमी का थी वो कौन थी अनारकली थी अनारकली का मगबरा कहां है लाहौर पाकिस्तान में है ठीक है और पूछा जाता है कि 1953 इस और पूछा जाता है किसने फार्सी भासा में अपनी आत्म कता तुझो के जहागीरी की रचना की है तो ये किसने की है जहागीर में की है ठीक है और प्रकती जानवरों फूलों के लिए अनन्नि प्रेम जो है वो किसमे चित्रित है तो यही आपकी तुझो के जहागीर में है औ शिकार के चित्र किस शैली में सबसे अधिक बने हैं तो जहांगीर के समय बने हैं और कौन सी शैली होगी मुगल शैली होगी और जहांगीर के समय शिकार के अनेक चित्र किसमें बनाए हैं बनाने वाले थे कौन मनुहर थे ठीक है और मनुहर द्वारा निर्मित है शेर का शिक करते हुए जहां गिर इसका जो प्रश्चिद्र है मनुहर का कहा प्रश्चिद्र मतलब सुरक्षित और इसकी दूसरी प्रती ऑक्सफो्ड में और दूसरी मास्कों में आगे चलते हैं तो मुगल कला किस शाथक के काल में अपनी चरम पारा कास्था पर पहुंसती इस तो यह जहांगीर के ही टाइम पे पहुंचती है ठीक है आगे पूछा जा सकता है आपसे कि मुगल काल में चित्रकला का चर्मोद कर से किसके काल में जहांगीर के और मुगल कलम का सर्वस्टेश्ट समय था कौन सा जहांगीर का समय था और कौन सा मुगल समराठ चित्रकला को सबसे अ बताते जा रहे हैं सुनते चाईए सुनते सब याग हो जाएगा नूर जहा कर सभी किसे ने बनाया है तो यहीं विशंद ले बनाया है और मुगल शिंग हसन पर जहागीर की सतासीन होने के आवसर पर दर्बार का द्रश्य किस चितР कार ने तो कौन था ये अपना अबुलहसन था और जहागीर अपने समय में सबसे अच्छा चित्रकार किसको मानता था तो यही अबुलहसन को मानता था ठीक है अब देखिए एक प्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है जहागीर ने एक चीज बनवाई थी जिसका नाम था शीज महल च कहा है पहली बात तो ये अजमेर में है और बनवाई किसने है जहागीर ने ही इसको बनवाया है ठीक है तो समझ में आ गया होगा आगे चलते हैं और पूछे जाता है कि जहागीर का प्री चित्रकार कौन था तो यही आपका क्या नाम था अबुलहसन ठीक है और अबुलहसन और मनसूर ये जो दोनों थे ना इन दोनों ने मिलकर एक क्रती बनाई थी जिसका नाम है चेनार के व्रक्षपर गिलहरिया पूछा जाता है चेनार के व्रक्षपर टिकार के बाद जहांगीर काल का है ये ठीक है ये चित और पूछा जाता है इसका माध्यम क्या है इसको जो कागज पर नीम कलम तकनीक से बनाए गया है ठीक है सुरक्षण की बात की जाए कहा है तो हमने पहले ही बताया रास्ट्री संग्रहल है नई दिवली में सुरक्षित है और कौन सा शेर के शिकार के बाद ठीक है आगे पूछा जाएगा शेख सूफी संत पूछा जाएगा जहागीर के व्यक्ति चित्र में उसके हाथ में क्या ली हुए चित्त किया गया है तो इसमें फूल का चित्रन किया गया है जहागीर ने किस चित्रकार को शाह अब्बास का व्यक्ति चित्र बनाने इरान भेजा था तो किसको बिशंदास को भेजा था ठीक है आगे फटेप और श्री नगर में शालीमार बाग किस ने बनवाया है तो ये भी जहांगीर ने बनवाया है और पूछा जाता है कि विशेश प्रकार के पशु, पक्षी, पूल, पत्ती, राजकुमार और जादूगर, यूरोपी सिपाही, इसाई, साधक, चीनी, ड्रेगन ये सब किसके टा जाता है तो ये जहांगीर के टाइम पर और पूछा जाता है कि 1960 इसवी की के आसिप द्वारा निर्देशित हिंदी फिल्म है मुगले आजम इसमें शहजादा सलीम और अनारकली का जो रोल किया है वो किस ने किया है तो दिलीब जो है उसने शहजादा का और मधुबाला न अनारकली इसका रोल किया है तो यहां तक समझ में आ गया होगा तो यहां से हमारे जो जहांगीर है वो किम्प्लीट हो जाते हैं तो आज के वल यही तक रहते हैं वरना लंबी हो जाएगी क्लास अब इसके आगे हम पढ़ेंगे कल शाह जहां से, ठीक है, इसके आगे जो next class होगी, अब वो शाह जहां की होगी, तो class कैसी लगी है, सभी को ये बताना है, कि class कैसी लगी है, ठीक है, class कैसी लगी है, और समझ में आया कि नहीं आया, और ये series आपको कैसी लग रही है, सब बनाएगा वह आप लोग बनाएगे तो आप लोगों को कमेंट में नीचे जरूर बताना है कि आपकी क्लास कैसी लग रही है पसंद आ रही है तो लाइक जरूर करना है कमेंट जरूर करना है ठीक है चलिए ओफ